जी स्टूडेंट, अब पार्ट नंबर टू पे आते हैं। तो सेक्शन सिक्सटी में मैंने आपके लिए एक और वर्किंग भी बनाई थी, वो शायद उस वक्त स्किप करके स्किप हो गई मेरे से। तो ऐसे है कि हमने उस दिन पाँच परसेंट को फोकस किया था सेकंड लास्ट लेक्चर में। तो हमने कहा था कि पाँच परसेंट जो होगा वो नॉर्मली प्रिवेल करता है। तो आप इस तरह देख लें कि अगर एक आदमी के एक बच्चा अगर पढ़ता है और वो उस बच्चे को बारह लाख रुपए ट्यूशन फ़ी अगर साल की पे करता है, नॉर्मली एम बी बी एस वगैरह के केसों में आप जो प्राइवेट बच्चे पढ़ते हैं या जिन, तो वो पाक, तो पाकिस्तान में अगर उनका कॉलेज है, पाकिस्तान से बाहर वाला तो केस अप्लाई नहीं होगा कि अगर आप पाकिस्तान से बाहर नॉर्मली बीस से पच्चीस लाख रुपए आप एक बच्चे का वहाँ पे कर रहे होते हैं, वो क्योंकि उसका एन टी एन नहीं है तो वहाँ पाकिस्तान में उसको टैक्स क्रेडिट नहीं मिलेगा। टैक्स क्रेडिट की भी उसने कंडीशन बता दी थी आपको कि उसके पास एन टी एन नंबर होना चाहिए इदारे के पास। तो अगर वो बारह लाख रुपए पाकिस्तान के अंदर किसी कॉलेज में और यूनिवर्सिटी में एक, अगर एक वालिद अपने एक बच्चे का पे करता है तो सिक्सटी थाउजेंड जो हमारे पास फ़ी बच्चा अवेलेबल है, इसमें आप देखेंगे सिक्स थाउजेंड पर चाइल्ड अगर एक बच्चा अवेलेबल है तो वो उसके बराबर हो जाएगा। और अगर वो बारह लाख से ऊपर पे करेगा, it means कि फिर ट्यूशन फ़ी में वो सिक्सटी थाउजेंड जो होगा वहीं तक उसको टैक्स क्रेडिट मिलेगा और यहाँ पर फिर जो अलाउंस मिलेगा उसको एक बच्चे का वो सिक्सटी थाउजेंड हो जाएगा। ठीक हो गया। अरे अहम बात थी, मैंने कहा आपको शेयर कर दूँ। ज़रूरी नहीं कि हमने क्योंकि सिनेरियो लिया था एक कि हमारी लाइफ में जो होते हैं कि ऐसा नहीं है कि जी हम कमा रहे हैं चार लाख और ख़र्चा कर रहे हैं बारह लाख, अगर बारह लाख खर्चा करके बारह लाख कर रहे हैं, महकमा एफ बी आर जो है वो चलता ही आपके इन्हीं अजम्पशंस के ऊपर है कि जी अगर आपने बारह लाख रुपए की सैलरी ली है तो इसमें से आपने तीन से चार लाख तो चलो बच्चों की एजुकेशन पे खर्च कर दी है, बाकी आपने अपने घर के अखराजात और अपनी सेविंग्स के लिए भी कुछ निकाला होगा। तो इन अजम्पशंस को भी हमने लेकर चलना होता है। और ये सारे के सारे एफ बी आर की जो अजम्पशंस है नहीं है कि आपके जो एक्सपेंसेस हैं घर के, आपके उन एक्सपेंसेस से है वो, क्योंकि घर के एक्सपेंसेस में जो इलेक्ट्रिसिटी है, टेलीफोन है, रेंट है, तो इन चीज़ों को आप हाइड नहीं कर सकते। और इन एक्सपेंसेस से वो आपकी मुकम्मल प्रोजेक्शन करके एक इनकम बनाकर फिर उसके ऊपर आपको बताते हैं जी कि आपने तो यहाँ पर कंसीलमेंट की है, जहाँ पर आपने एक लफ्ज़ हमने टैक्स अवॉइडेंस और टैक्स एविजन देखा था, तो टैक्स अवॉइडेंस का लफ्ज़ यहाँ पर वो इस्तेमाल हो जाएगा जी कि अवॉइड किया आपने, टैक्स पे नहीं किया और एक जुर्म है। टॉपिक पे आते हैं। अब हमने अभी सैलरी क्लास से पहले थोड़ा सा देख लेते हैं इसको कि कुछ अहम चीज़ें हैं, कुछ सेक्शंस ऐसे हैं, कुछ कंसेप्ट्स ऐसे हैं जो आपको क्लियर होना ज़रूरी है। इन टैक्स इन कंसेप्ट्स में टैक्स रजीम्स एक अहम चीज़ है। अगर आपको ये क्लियर नहीं है कि टैक्स रजीम क्या चीज़ है तो आगे हम टैक्स कैलकुलेशन नहीं कर सकेंगे। बेसिकली इनकम टैक्स बनने का मकसद ही रही है कि जितना टैक्स गवर्नमेंट का बनता है हमने पे करना है। और टैक्स रजीम बनाने का जो मकसद है वो ये है कि पाकिस्तान क्योंकि एक तरक्की पजीर मुल्क है, यहाँ पर जो इदारे हैं वो डॉक्यूमेंटेशन करने की कॉस्ट पे नहीं कर सकते। आप लोगों को पढ़ाया जा रहा है, बी कॉम कर रहे हैं, एम बी ए कर रहे हैं, आप बी बी ए कर रहे हैं, मकसद आपका एक अकाउंटेंट बनना और उसको अकाउंट्स को लेकर चलना है। अब पाकिस्तान में जो कॉर्पोरेट सेक्टर है वो तो चलें किसी हद तक फोर्टी से फिफ्टी परसेंट तक डॉक्यूमेंटेशन कर रहा है। अकाउंट्स अकाउंटेंट्स को उन्होंने हायर किया हुआ है और वो उसके बाद उन अकाउंटेंट्स उनकी बुक्स ऑफ अकाउंट्स बना रहे हैं, बैलेंस शीट्स बना रहे हैं, लेजर्स बना रहे हैं, कैश बुक्स बना रहे हैं और उनके जो एक्सपेंसेस हैं उनको अपने पास उसके एविडेंस रिकॉल कर रहे हैं और जो अगर अर्निंग है तो उस अर्निंग्स के मुकम्मल एक ट्रेल बना रहे हैं कि कहाँ से पैसा हमने किसको सामान बेचा है और जहाँ से हमें उसके उसके अगेंस्ट हमें कितने पैसे आए हैं। लेकिन अगर आप दूसरी तरफ देखें जो नॉन कॉर्पोरेट सेक्टर है आपका, वो अकाउंटेंट रखने को अफोर्ड नहीं कर सकता। बड़े बड़े डिपार्टमेंटल स्टोर्स हैं आपके सामने हैं, लेकिन वो बुक कीपिंग नहीं करते। बड़े अच्छी अच्छी दुकानें हैं, लेकिन वो अपने पास अकाउंटेंट की जॉब उनके पास नहीं होती। तो उस सूरत में क्या होता है कि एफ बी आर के पास ऐसा रास्ता नहीं है कि वो चेक कर सके जी ये जो लोग हैं ये क्या कमा रहे हैं, क्योंकि आपके पास अगर बुक्स हैं तो आपका ऑडिट भी होगा, बुक्स हैं तो आपकी इनकम भी कैलकुलेट होगी, बुक्स हैं तो आपकी टैक्सेबल इनकम भी उसे निकल आएगी। और अगर आपके पास बुक्स हैं, बुक्स से मुराद बुक्स ऑफ अकाउंट्स हैं, तो उसके बाद आपका ट्रू जो एक्चुअल जो आपका टैक्स बनता है वो भी आपका निकल आएगा। तो हमारे यहाँ क्योंकि डॉक्यूमेंटेशन की कमी है पाकिस्तान में जो बिजनेसमैन है, और इसी तरह अगर आप सब्ज़ी मंडी चले जाएं या इस तरह किसी और नॉन सेक्टर जो आपके कमीशन एजेंट्स हैं उनको देख लें, तो वो करोड़ों रुपए का कारोबार रोज़ का कर रहे हैं, लेकिन उनके पास कोई डॉक्यूमेंटेशन नहीं है। तो उसका हल एफ बी आर ने निकाला है कि एक कुछ रजीम्स उन्होंने अलहदा कर दी हैं। एक उन्होंने बना दिया है normal tax regime. Normal tax regime वही है कि जिस तरह भी हमने टैक्स की जो वर्किंग देखी है कि हमने एक पांच हमारे पास हेड ऑफ इनकम्स हैं, इन पांच हेड ऑफ इनकम्स में salary, business, capital gain, property rent और अदर इनकम, इन पांचों में जो चीज़ आएगी वो इनकम फॉल करेगी, वो हम उसके मुताबिक कैलकुलेट करेंगे, उसके ऊपर टैक्स का रेट अप्लाई करेंगे और टैक्स का रेट अप्लाई करने के बाद यही आपके सामने है, नेट टैक्स आ जाएगा। अगर हमने कोई एडवांस टैक्स साल में गवर्नमेंट ने हमसे भी लिया है वो हम नेट ऑफ करेंगे और फिर हमारे पास बैलेंस टैक्स रिफंडेबल पेएबल कुछ भी नहीं देना, उस सूरत में हम अपना जो जो कैलकुलेशन है वो एफ बी आर में जमा करा देंगे। अब ये नॉर्मल टैक्स रिजीम का तो हमने एक सिनेरियो सेक्शन सेक्शन सिक्सटी में देख लिया है। इसके बाद आगे हमारे पास income subject to separate charge section five और एट। फिर उसके बाद आगे हमारे पास फाइनल टैक्स रिजीम। अब सेक्शन फाइव और एक सेपरेट चार्ज, इसको हम देखेंगे तसल्ली से देखेंगे, लेकिन ये हमारे लिए इतना अहम नहीं है। फाइव और एट हमारे लिए जो मेन चीज़ है वो है फाइनल टैक्स रिजीम है। फिर उसके बाद मिनिमम टैक्स रिजीम है कि ये क्या चीज़ है, और फिर minimum tax on income of certain person section 113। सबसे ज़्यादा हमारा फोकस सेक्शन 113 पे होगा। कुछ बच्चों को इस पर एतराज़ भी होगा। पहले ही दिन किसी बच्चे ने मुझसे एक सवाल किया था जब हमने एक लाइव इंटरेक्शन सेशन किया था कि अगर लॉस होगा तो फिर उस सूरत में वो क्यों टैक्स देता है, अगर वो टैक्स इस तरह का सवाल किया था कि कि टैक्स क्यों वो दे रहा है अगर उसका कारोबार नहीं है। तो मैंने उसे यही कहा था कि तब टैक्स अगर वो जो उसका कारोबार नहीं है तो गवर्नमेंट उससे टैक्स नहीं लेती। टैक्स के रेट हैं, टैक्स के रेट भी मैंने आपको दिखा दी हैं कि सैलरी पर्सन को आठ लाख तक की और छः लाख तक की, और जो नॉन सैलरी पर्सन है उनको चार लाख तक की एजम्पशन दी हुई है। ये आपके सामने है कि अगर चार लाख तक है तो कोई टैक्स नहीं है। मीन्स के टैक्स की इनकम रेशो बढ़ती जाएगी तो टैक्स भी बढ़ता जाएगा। और यही हमने कैनन ऑफ टैक्सेशन में भी पढ़ा था कि जो प्रोग्रेसिव टैक्स होता है वो यही होता है कि जिस तरह आपकी इनकम बढ़ेगी टैक्स की रेशो बढ़ती जाएगी। अब इधर आते हैं हम तो अपने टॉपिक में। तो अब हमारे पास जो बेसिकली देखने वाले हैं वो तीन रजीम्स हैं। जो income separate subject to separate charge लिखा हुआ है, ये भी बेसिकली फाइनल टैक्स रजीम की एक शेप है, लेकिन इसमें क्योंकि हमारे आउट ऑफ सिलेबस है, इसमें सेक्शन पाँच है वो डिविडेंड के ऊपर, इसको तो हम देखेंगे, बाकी हम आउट ऑफ सिलेबस जो होगा मैं आपको सुनवाता जाऊंगा। मेरा पर्पज़ ये होगा कि हम डेफिनेशंस ठीक है हमने देखनी है, लेकिन उन डेफिनेशंस को हमने रट्टे नहीं लगाने, पेपर कंसेप्चुअल बनेगा। कंसेप्चुअल से ऐसे होगा कि हम प्रैक्टिकल देखेंगे कि हाँ आपने जो मार्केट में जाना है तो उस वक्त मार्केट में आपको क्या किन चीज़ों पर फोकस होगा। जो इस वक्त प्रिवेलिंग मार्केट की इनकम टैक्स सिचुएशन है तो ज़्यादा फोकस हमारा उस पर होगा। ऐसी डेफिनेशन जो कभी ज़िंदगी में ना मेरे इस्तेमाल में आई है ना आपने कभी ज़िंदगी में देखनी है, उनसे हम अवॉइड करेंगे। और ऐसे सेक्शंस जिनको जो बहुत ही ऊपर मसलन के मल्टी नेशनल कंपनीज़ के लिए अगर वो एप्लीकेबल हैं और उस सूरत में एप्लीकेबल है अगर आप किसी लीवर ब्रादर में या कोलकाता प्रोवोकेटिव में आपकी अगर जॉब हो जाती है, अगर आप कराची जाते हैं और कराची में उनके जाके हेड ऑफ डिपार्ट तो टैक्स ऑफ डिपार्टमेंट जो टैक्स का डिपार्टमेंट है उसके आप हेड ऑफ इंचार्ज बनते हैं, तो उस सूरत में अगर आपकी अगर दस से बारह लाख रुपये सैलरी भी है तो उस सूरत में अगर आपने इन चीज़ों को देखना है तो ये केस काफ़ी अभी मेरी ना, क्योंकि मैं बीस साल की मेरी प्रैक्टिस है तो इस मैंने कभी नहीं देखा कि ऐसी चीज़ें हमारे सामने आई हुई हों, तो उन चीज़ों को भी हम स्टडी पर्पज़ के लिए नहीं देखेंगे। अगर हम उन चीज़ों को देखेंगे जो हमारे इधर जिस पर मुझे एक्सपेक्टेशन है कि जी आप कि आपसे पूछा जाएगा अगर आप इंटरव्यू देने जाएंगे, इस वक्त टैक्स सबसे हॉट टॉपिक है, जॉब्स आपको टैक्स की बेस पे बन रही मिल रही हैं, एक तरफ सी ए इंटर हो और एक तरफ ऐसा टैक्स प्रैक्टिशनर हो जिसको काम टैक्स का आता हो, तो टैक्स प्रैक्टिशनर की जो सैलरी है वो सी इंटर से भी ज़्यादा है। तो इसलिए हम जो प्रैक्टिकल सेक्शंस है हमारे जो इस वक्त मार्केट में जो एफ बी आर जिनके बारे में रोज़ पूछता है और जिसके बारे में एक एम्प्लॉयर है उसको उसके रोज़ उस उन सेक्शन से गुजरना होता है, तो हमारा ज़्यादा फोकस थ्योरेटिकल की बजाय उन सेक्शन के ऊपर होगा और उसकी जो इम्प्लीमेंटेशन है एग्ज़ाम में भी वही चेक होगी, बजाय कि मैं आपको कहूँ कि जी इस सेक्शन की डेफिनेशन लिख दें। डेफिनेशन बिल्कुल आसान सेक्शन की तो हो सकती है, जैसे एक रेसिडेंट सेक्शन हमने रेसिडेंट पर्सन कौन होता है इसकी डेफिनेशन आ जाए, लेकिन आगे हम एक डिविडेंड की डेफिनेशन देखेंगे तो डिविडेंड की डेफिनेशन अब पूछने का फ़ायदा कोई नहीं है, उसमें दुनिया जहाँ की उसमें सारी बातें लिखी हुई हैं तो वो हमारे स्कोप से भी बाहर हो जाती हैं। तो पहले हम नॉर्मल टैक्स रजीम मैंने आपको बता दिया कि क्या होता है होता है। उसके बाद income subject to separate charge. अब income subject to separate charge में क्या है कि ये भी एक फाइनल टैक्स की ही एक शेप है और इसमें क्या हो रहा है कि income subject to separate charge are income which do not part of total income और taxable income and are subject to tax on the basis of gross income. कि ग्रॉस इनकम की बेस पे टैक्सेबल है और ये इसका टोटल इनकम और टैक्सेबल इनकम का हिस्सा नहीं है। मिसाल के तौर पर इसमें डिविडेंड आ गया, tax on undistributed profit out of syllabus, investment in sukuks out of syllabus है, royalty of non resident out of syllabus. फिर इसमें दूसरे नंबर पर पाकिस्तान सोर्स फी और technical services of non resident. अगर कोई गैर मुल्क ऐसा शख्स जो नॉन रेसिडेंट हो, रेसिडेंट की डेफिनेशन हमने देख ली है, उस डेफिनेशन का मतलब ये है कि उस डेफिनेशन में जो आदमी फॉल नहीं करता it means कि वो नॉन रेसिडेंट है। एक सौ तिरासी दिन या फिर आपको एक सौ बीस दिन और उसके बाद आपको मैंने बताया कि जी अगर एग्रीगेट वो दो सौ पैंसठ दिन बनते हैं तो उस सूरत में वो रेसिडेंट बन जाता है। तो अगर नॉन रेसिडेंट चाहे वो पाकिस्तानी सिटीजन क्यों ना हो, लेकिन वो बाहर के मुल्क में है, सऊदीया में जॉब कर रहा है पिछले दस साल से, और अगर वो टेक्निकल सर्विस पाकिस्तान में कहीं देता है तो उसको इस क्लास में असेस होगा। फिर इसके बाद shipping income of non resident out of syllabus है, shipping income of resident person out of syllabus है, प्रॉफिट ऑन डेट, अगर आप किसी को लोन देते हैं, किसी बैंक में पैसे रखवाते हैं और उस पर आपको मुनाफा मिलता है तो वो कैसे उसकी कैलकुलेशन होगी, ये आपका एक सेपरेट ब्लॉक में आएगा। और फिर इसी तरह ये transport income of a non resident, ये भी हमारे आउट ऑफ सिलेबस है। तो अब जहाँ तक तो बात हो गई कि हमारे पास सेपरेट चार्ज में डिविडेंड और प्रॉफिट ऑन डेट और Pakistan source fee of technical services of non resident, ये तीन चीज़ें हमने पढ़नी है। इनका आइडिया ले लें, डिविडेंड की डेफिनेशन करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ समझ लेंगे डिविडेंड होता क्या है। अब टैक्सेशन ऑफ डिविडेंड, इसमें आ गया कि जी concept of tax and taxation of dividend income is governed by section two है हमारे, हमें पता, हमने देख लिया था कि सेक्शन टू होगा हमारे डेफिनेशंस का होगा, और टू के अंदर उन्नीस नंबर डेफिनेशन जो है वो डिविडेंड की दी गई है, और सेक्शन पाँच और आठ इसको इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस के डील करते हैं। डिविडेंड का उसने बताया है कि ये जो भी कंपनी अपने अकोमुलेटेड प्रॉफिट, ये सबसे अहम बात है, ये आपने याद रखना है कि उसके पास अकोमुलेटेड प्रॉफिट में से जो रकम देगी अपने शेयर होल्डर्स को वो डिविडेंड कहलाएगा। अगर उसके प्रॉफिट्स नहीं है उस किसी कंपनी के पास और फिर भी वो अपने किसी शेयर होल्डर को कोई अमाउंट दे देती है तो वो फिर डिविडेंड नहीं रहेगा। और डिविडेंड किस सूरत में होगा, वो एसेट्स भी हो सकते हैं। अगर आप कोई कंपनी अपने शेयर होल्डर्स को ऐसे कोई डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ एसेट्स उसके नाम एसेट्स कर देती है या कोई मनी कर देती है, डिबेंचर्स देती है और सर्टिफिकेट कोई उसको दे देती है एज ए शेयर होल्डर को कि उसने उसके पास इन्वेस्टमेंट की हुई है, उसके रिगार्ड में या रिवार्ड में। मींस के शेयर होल्डर, अगर आपका शेयर होल्डर्स की डेफिनेशन आपको मालूम होगी, जब कंपनी बनती है जो जो आदमी उसमें इन्वेस्टमेंट करता है तो उसको हम शेयर होल्डर बोलते हैं। अब कंपनी ने जो प्रॉफिट तकसीम करने होते हैं वो प्रॉफिट तकसीम वो की दो किस्में होती हैं, या तो वो बोनस देती है और बोनस देने के अलावा या फिर उसको वो बोनस शेयर्स हो गए या फिर उसके पास उसको डिविडेंड देती है। डिविडेंड मीन्स के उसको चेक देती है कि जी चेक है, आप जाके हमारे पास एक मिसाल के तौर पे कंपनी को दस लाख रुपये मुनाफा हुआ साल में, उसके दो शेयर होल्डर्स हैं तो वो वो चार लाख रुपए के डिसाइड करते हैं शेयर होल्डर्स आपस में कि जी हम इसको तकसीम करते हैं एक दूसरे को, तो वो चार लाख रुपए कंपनी के अकोमुलेटेड प्रॉफिट जो होगा, दस लाख अकोमुलेटेड प्रॉफिट हो गया इस साल का, मसलन पहला साल है तो अकोमुलेशन का मतलब है कि जितने भी साल उसके पास मुनाफा आता रहा तो उसको जमा करेंगे तो वो अकोमुलेशन एक पूल बन जाएगा। तो प्रॉफिट्स का पूल, अगर वो दस साल से कंपनी चल रही है और दस साल का मुनाफा जो कैलकुलेट करेंगे तो वो अकोमुलेटेड प्रॉफिट बन जाएगा। और अगर इस एक पहला साल है कंपनी का तो उसका अकोमुलेटेड प्रॉफिट दस लाख ही रहेगा, क्योंकि अभी पहला साल है, पिछले साल से कुछ भी प्लस नहीं हो रहा। तो दस लाख में से उन्होंने चार लाख तकसीम कर दिया, छः लाख रुपए उन्होंने कंपनी में मजीद इन्वेस्टमेंट करने के लिए रख लिया। अब तो चार लाख रुपए तकसीम किया है उन्होंने, तो वो उन्होंने दो दो लाख रुपए एक दूसरे को चेक दिए हैं, जिसको हम डिविडेंड बोलते हैं। अब कंपनी लॉ की डेफिनेशन अलग है। कंपनी लॉ में बोनस शेयर का भी है कि अगर वो कंपनी अगर चार लाख रुपए के बोनस शेयर भी दे सकती है अपने शेयर होल्डर्स को, उस सूरत में क्या होगा, उस बोनस शेयर्स की सूरत में कि वो चार लाख रुपए प्रॉफिट से बाहर निकाल के कैपिटल में ले जाएंगे, ये अकाउंटिंग एंट्री है, और कैपिटल में ले जाकर उस आदमी के शेयर होल्डर शेयर्स जो जितनी जितनी उन्होंने इन्वेस्टमेंट की थी वो दो दो लाख से इंक्रीज कर जाएगी, और at the time of liquidation of the company वो उन दोनों को अवेलेबल होगी। तो इस तरह आप देखेंगे डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ। अब इनकम टैक्स में जो डेफिनेशन दी हुई है उन्होंने कहा जी कि आपने किसी मद में भी अगर कोई पैसे आपने शेयर होल्डर्स को दिए हैं, कुछ भी किया है, अगर वो अकोमुलेटेड प्रॉफिट को हिट कर रहे हैं, अगर आपके अकोमुलेटेड प्रॉफिट में से निकल रहे हैं तो वो आपका डिविडेंड बन जाएगा। चाहे वो आपने उसको रिहाइश के लिए दे दिए हैं, मकान लेकर दे दिया कंपनी ने, किसी सूरत में भी आपने किसी अपने शेयर होल्डर को दे दिए हैं। और any after tax profit of a branch of foreign company operating in Pakistan, अगर कोई बाहर की कंपनी है और जिसने अपने ब्रांच ऑफिस पाकिस्तान में खोला हुआ है, तो उस सूरत में क्या होगा कि जैसे गूगल है, गूगल अगर पाकिस्तान में अपना ऑफिस खोलती है और पाकिस्तान में गूगल को कोई मुनाफा होता है तो टैक्स आफ्टर टैक्स प्रॉफिट जो होगा of a branch of foreign company operating in Pakistan, तो वो भी डिविडेंड की शक्ल में अगर वो पाकिस्तान से बाहर उसको अगर वो गूगल कंपनी को पैसे भेजती है तो वो भी पाकिस्तानी कंपनी जो पाकिस्तान में उसकी ब्रांच है, अगर गूगल को कंपनी टैक्स दे दिया उसने, उसके बाद भी अगर वो भेज रही है तो वो भी उसका फ़ौरन आपके डिविडेंड की सूरत बन जाएगी।
और all distribution must be up to the extent of accumulated profit. ये फिर वही बात है कि जो भी डिस्ट्रीब्यूशन होगी वो डिविडेंड उस सूरत में बनेगा अगर वो अपने अकोमुलेटेड प्रॉफिट में से पे करते हैं। ये जो चीज़ें होंगी ये डिविडेंड की सूरत में नहीं बनेगी। इसको हम ज़रा देख लेते हैं। आपने देखें इसमें पहली कंडीशन में लिखा हुआ है कि डिस्ट्रीब्यूशन और लिक्विडेशन ऑफ कंपनी। लिक्विडेशन का मतलब होता है आसान अल्फाज में कि जब कंपनी बंद हो रही होती है तो उसको हम लिक्विडेशन का लफ्ज़ बोलते हैं। कि जब कंपनी बंद होती है तो बंद होने के बाद जब वो अपना नफ़ा नुकसान बनाते हैं और चीज़ों की वैल्यू लगवाते हैं, उसके बाद कंपनी ने बिल्कुल अपने ऑपरेशन क्लोज कर दिए होते हैं। तो उस सूरत में क्या हुआ है कि उन्होंने अगर डिस्ट्रीब्यूशन की है, जो हिस्सा आता है शेयर होल्डर्स का, reduction of capital by company. अब reduction of capital by company का मतलब है कि एक कंपनी के पास कैपिटल बीस लाख रुपए है, अब उन्होंने कहा कि नहीं बीस लाख हमारे पास ज़्यादा है, इसको हमने कम करना है। ऐसे हो गया कि कुछ एक शेयर होल्डर जिसके पास पाँच लाख से शेयर थे वो मिल ही नहीं रहा बीस साल से पच्चीस साल से, ना उसका कोई क्लेम आ रहा है। तो उस सूरत में वो क्या करेंगे, कंपनी एक्चुअल पोजीशन पर लाने के लिए अपने आप को शेयर्स को पंद्रह लाख कर देंगे। तो इस सूरत में क्या होगा, रिडेम्पशन ऑफ डिबेंचर्स और डिबेंचर स्टॉक्स वेयर कोई आदमी अपने डिबेंचर जिसने खरीदे थे वो वापस करने आ गया है और डिबेंचर स्टॉक्स हैं, तो कंपनी अगर डिबेंचर्स लेती है, किसी को बेचती है और उसके बाद वो वापस उसको बंदे को पैसे देती है, आज कंपनी को ज़रूरत है पैसों की, तो वो इसके लिए क्या करती है कि मिसाल के तौर पर आप किसी भी शख्स से वो इन्वेस्टर के से पैसे ले लेती है एक करोड़ रुपए, तो एक करोड़ रुपए को के बदले जो सिक्योरिटी देगी वो उसको हम डिबेंचर बोलते हैं। तो अब एक करोड़ रुपए कंपनी ने वापस किया है, इसको हम वापस करने को बोलते हैं रिडम्पशन। तो उस रिडम्पशन की सूरत में क्या होगा, क्योंकि वो कंपनी ने वैसे ही कर्जा लिया हुआ था, तो उस सूरत में वो जो पैसे वापस करेगी वो डिविडेंड नहीं होगा और डिविडेंड का टैक्स नहीं लगेगा। और इन सब की कंडीशन ये है कि ये जो तमाम लोग हैं, क्योंकि इन्होंने कंपनी को लोन दिया हुआ है, ऐसी सूरत में कि कंपनी अगर बंद होती है तो जो सरप्लस एसेट्स हैं, सरप्लस एसेट्स मीन्स के एक आदमी ने पाँच लाख रुपए के शेयर्स लिए थे और कंपनी मुनाफे में जाती रही है, अब उसके शेयर्स कंपनी बंद हो रही है, तो जब उन्होंने वैल्यू लगवाई तो तमाम शेयर्स की कीमत मिलाकर पता लगा कि जी पाँच लाख तो उसका अपना कैपिटल वापस मिल रहा है, प्लस तीन लाख रुपए उसको सरप्लस मिल रहा है जो उसके मुनाफे थे उस कंपनी को। तो उस सूरत में अगर वो आद तो वो जो हिस्सा है कि ऐसा आदमी जो सरप्लस में हिस्सेदार ना हो, कंपनी के मुनाफे में हिस्सेदार ना हो, तो उस सूरत में अगर उसको कोई पैसे दिए जाएंगे तो वो डिविडेंड नहीं बनेगा।
और अगर एक कंपनी जो वैसे ही उधार देने का काम करती है, अगर वो अपने किसी शेयर होल्डर को उधार दे देगी तो लोन दे देगी, एडवांस दे देगी, तो वो भी डिविडेंड नहीं कहलाएगा। इसी तरह अगर सब्सिक्वेंट डिविडेंड दिया जा रहा है, is the if the payment is set off against the loan already treated as dividend, के कोई लोन दिया हुआ था हमने, एक कंपनी ने आज से तीन साल पहले अपने किसी शेयर होल्डर को दो लाख रुपए लोन दिया, अब लोन देने की सूरत में इधर लिखा हुआ है कि जी वो डिविडेंड बन जाएगा, तो उस डिविडेंड को पर उन्होंने कंपनी ने तीन साल पहले टैक्स पे कर दिया। अब क्या हुआ कि जी अब कंपनी ने कहा कि ठीक है हम अब अपने शेयर होल्डर्स को मुनाफा दे रहे हैं। अब तीसरे साल उन्होंने क्या किया कि जब मुनाफा दिया तो उन्होंने कहा ठीक है यार आपको तो हमने लोन दिया है, उस लोन को हम कम कर देते हैं आपका, आपने हमारा दस मसला आगे तो दो लाख रुपए देना है, वो दो लाख में हम डिविडेंड दे रहे हैं एक एक लाख रुपए सब शेयर होल्डर्स को। तो क्योंकि दो लाख रुपए पे तो तीन साल पहले टैक्स दे चुके हैं, तो अब एक लाख रुपए हमने उसका कम कर दिया और एक लाख रुपए हमने उसे अभी लोन लेना है, तो जब लोन लेंगे तो उस वक्त देखा जाएगा। लेकिन जब अभी एक लाख तो हमने माफ़ कर दिया है और लोन की सूरत में एक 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 डिविडेंड की सूरत में उसको पे कर दिया, तो उस सूरत में भी वो जो अब एक लाख रुपए दिया जा रहा है सब्सिक्वेंट है, तो वो उस पर डिविडेंड की डेफिनेशन में नहीं आएगा। और permittance of remittance of tax after tax profit by branch of petroleum exploration and production foreign company operating in Pakistan. और अगर कोई फॉरेन कंपनी है और वो पेट्रोलियम की एक्सप्लोरेशन और प्रोडक्शन के लिए काम कर रही है, अभी हमने देखा था कि जी कोई ब्रांच अगर पाकिस्तान में काम कर रही है फॉरेन कंपनी की, तो अगर वो पाकिस्तान से बाहर पैसे भेजेगी, चाहे उसमें टैक्स भी दिया हुआ है, तो दोबारा फिर टैक्स देगी उस मुनाफे पर जो पाकिस्तान से बाहर जा रहा है। लेकिन अब इसमें एक कंडीशन आ गई है जी अगर वो कंपनी अगर पेट्रोलियम की कंपनी है तो उस सूरत में अगर वो पाकिस्तान से बाहर पैसे भेजेगी तो वो डिविडेंड नहीं कहलाएगा। और tax rate on gross amount of dividend इसका पंद्रह परसेंट रेट है। ये क्लास इतनी अहम नहीं है कि जी इसमें ऐसा है कि कुछ कंपनीज के ऊपर साढ़े सात परसेंट भी रेट अप्लाई अप्लीकेबल है। और every person including company from tax year 2014 who receives a dividend from a company is chargeable tax on gross receipt basis unless the dividend is exempt from tax. और ये कि जो भी पैसे उसको रिसीट बेसिस पे जिस वक्त पैसे मिल गए उसको ग्रॉस रिसीट बेसिस, तो जिस वक्त उसको पैसे मिल जाएंगे तो उसी वक्त पंद्रह परसेंट उस पर एप्लीकेबल हो जाएगा।
और जो डिविडेंड होगा वो कंपनी ने एज एडवांस टैक्स गवर्नमेंट को जमा कराना है। इसका मतलब ये नहीं कि जी कि अगर एक शेयर होल्डर को डिविडेंड मिल गया है तो वो साल इंतज़ार करेगा, साल बाद उस पर टैक्स देगा। कंपनी जिस वक्त डिविडेंड देगी उसी वक्त मौके पर वो टैक्स की रकम जो पंद्रह परसेंट बनती जो भी बनेगी उसको वो माइनस करेगी, बाकी रकम वो शेयर होल्डर को देगी, चाहे वो शेयर होल्डर उससे उधार लोन लेने क्यों ना हो कंपनी से। अगर उसने दस लाख का लोन मांगा है कंपनी से तो वो दस लाख में से डेढ़ लाख रुपए तो वो गवर्नमेंट को जमा करा देगी और साढ़े आठ लाख रुपए वो शेयर होल्डर को देगी। और जो टैक्स सबसे अहम जो बात है कि लोन लेने की सूरत में भी अगर उसने जो टैक्स दे दिया है वो फाइनल टैक्स रजीम और फाइनल टैक्स लियाबिलिटी बन जाएगा। मीन्स के जो नॉर्मल इनकम नहीं है, ये एक अलग से इनकम है, फाइनल इनकम है। और फाइनल इनकम का भी मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन करूँगा आपको कि जो फाइनल इनकम बन जाती है उसके बाद उस साल उसने उसका कोई हिसाब किताब नहीं देना होता और इसका मतलब ये है कि वो गवर्नमेंट का पैसा है। अब वो उसके बाद चाहे वो लोन वापस भी कर देगा, उसको वो पैसा जो टैक्स का पैसा है वो वापस नहीं मिलेगा। अब ये normal tax regime, separate charge, final tax regime और मिनिमम टैक्स रजीम, इनको मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखिए हमारे पास रजीम्स क्यों है, इसके मैंने थोड़ी सी आपको बता तो दी है कि नॉर्मल टैक्स, फाइनल, इसके बाद मिनिमम टैक्स और फाइनल टैक्स। बेसिकली होता क्या है कि जो हमारे पास नॉर्मल टैक्स है ये एक्चुअल हमारे पास है इनकम टैक्स जो लगना चाहिए, जो इनकम टैक्स कानून की सेंस है वो हमारे पास नॉर्मल टैक्स है कि आपकी जो इनकम है उस पर आपने टैक्स कैलकुलेट किया है और उसको जमा करा दिया है। अब ये मिनिमम टैक्स और फाइनल टैक्स क्या चीज़ है, ये इस तरह है कि मैंने आपको पहले बताया कि हमारे यहाँ पाकिस्तान में डॉक्यूमेंटेशन बुक कीपिंग का कंसेप्ट नाइन्टी परसेंट नहीं है, अनडॉक्यूमेंटेड इकानमी है। तो गवर्नमेंट की मजबूरी है, एफ बी आर की मजबूरी है कि वो इसको दूसरी सेंस में ऐसा समझे कि जो आदमी ने टैक्स दे देगा वो उसकी इनकम बन जाएगी और उसके बाद उससे उसका हिसाब नहीं लिया जाएगा। अब नॉर्मल टैक्स हमने देख लिया था कि टैक्सेबल इनकम प्लस उसके बाद टैक्सेबल इनकम के नीचे पांच ऑफ हेड ऑफ इनकम्स है, जिसमें इनकम फ्रॉम सैलरी आ गया, इनकम फ्रॉम प्रॉपर्टी आ गया, और फिर उसके बाद capital gain, income from business आएगा पहले, और उसके बाद कैपिटल गेन, और इन चारों में जो चीज़ नहीं आएगी वो इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज बन जाएगा। और ये हमारे पास इनकी वैल्यूज़ आएंगी और ये वैल्यू हमारे पास टैक्सेबल इनकम, और इस टैक्सेबल इनकम को फिर हम कैलकुलेट करके टैक्स जमा करा देंगे। ये तो हो गया नॉर्मल इनकम का सिनेरियो। अब उसके बाद आ जाते हैं हम फाइनल टैक्स पे। फाइनल टैक्स आपको बताया कि अनडॉक्यूमेंटेड इकानमी की वजह से गवर्नमेंट को टैक्स पूरा नहीं जाता, तो गवर्नमेंट ने अपने अखराजात पूरे करने के लिए फिर ऐसा किया है कि उनकी ट्रांजैक्शंस को टैक्सेबल कर दिया है। उन्होंने कहा है जी कि कोई कंपनी के साथ कारोबार करेगा, जैसे अभी आपको मैंने बताया था कि गवर्नमेंट और कॉर्पोरेट सेक्टर, तो उस सूरत में क्या होगा कि कंपनीज जो किसी से अगर बिजनेस करेंगे तो वो उसका एडवांस टैक्स खुद जमा करा देंगे गवर्नमेंट को। अब वो जो एडवांस टैक्स होगा वो उस सूरत में वो एडवांस टैक्स अगर मिसाल के तौर पर किसी ने सप्लाई दी है किसी कंपनी को, एक पर्सन ए है उसने कंपनी को सप्लाई दी है पाँच लाख रुपए की, तो होगा क्या कि कंपनी जब उसको पेमेंट करेगी तो इसके बिहाफ पर टैक्स काट लेगी और वो टैक्स गवर्नमेंट को जमा करा देगी। अब इसका उसने क्या किया, कंपनी ने साढ़े चार परसेंट टैक्स काट लिया बाईस हज़ार पाँच सौ, और ये बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये उसने गवर्नमेंट को जमा करा दिया, और जो बाकी रकम है वो उसने उस शख्स को जो ए है उसको दे दिए पैसे। ठीक हो गया, चार लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये उसने उस शख्स को दे दिए और बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये उन्होंने टैक्स काट के, जो मैंने आपसे पहले सेक्शन में बात की थी कि जब भी हम एंट्री करेंगे बुक कीपिंग में तो टैक्स की एंट्री एक लाजमी आएगी, तो वो एंट्री अब हम इसको आज पढ़ भी रहे हैं। अब आप देख लें कि हमारे पास जो बुक कीपिंग है वो बुक कीपिंग बिल्कुल सिंपल नहीं रही। पहले क्या था कि जब हम परचेज़ करता था एक इदारा तो वो यही लिखता था कि जी कि परचेजेस पाँच लाख से डेबिट और कैश पाँच लाख से क्रेडिट। अब ऐसा नहीं है, वो पाँच लाख से डेबिट तो परचेज़ कर लेगा, लेकिन जो कैश होगा वो चार लाख सत्तर हज़ार पाँच सौ से करेगा और एडवांस टैक्स बाईस हज़ार पाँच सौ से से करेगा। और ये बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये अब उस इदारे ने, कंपनी ने खुद जमा करा कर अपनी ज़िम्मेदारी पूरी करनी है। अगर वो बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये नहीं काटता और जमा नहीं कराता गवर्नमेंट को तो एफ बी आर इस कंपनी से जिसने उससे सर्विस ली है पर्सन ए से, उससे वो वसूल करेगी। चाहे पर्सन ए ने बाद में अपना कुछ पारा जमा भी करा दिया हो, चाहे पर्सन ए ने बाद में वो, अगर तो उसने बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये जमा नहीं कराया, अगर विद होल्डिंग नहीं हुई तो वो इदारा डिफ़ॉल्टर होगा और वो गवर्नमेंट उससे एफ बी आर उसे ले लेगा। तो ये बेसिकली फाइनल टैक्स है, सेक्शन दो सौ तैंतीस है। इसी तरह डिविडेंड था पहले, अब काफ़ी हद तक उन्होंने फाइनल टैक्स को इस साल ख़त्म किया है, लेकिन अभी हम थोड़ा सा इसको समझाने के लिए मैं पुराना सिनेरियो बता रहा हूँ। अब उन्होंने फाइनल टैक्स से ये सेक्शन निकाल के उन्होंने मिनिमम टैक्स में डाल दिए। अब मिनिमम टैक्स क्या चीज़ है, चलिए पहले फाइनल टैक्स को थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दूँ। अब फाइनल टैक्स में क्या होगा, ये जो बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये टैक्स जो पर्सन ए का कर के चला गया एफ बी आर के पास, अब इस ट्रांजेक्शन पे पर्सन ए से एफ बी आर नहीं पूछेगा कि इस पर क्या इनकम हुई है, कम हुई है, ज़्यादा हुई है। हो सकता है कि इस ट्रांजेक्शन पे उसको टैक्स बनता हो, नॉर्मल टैक्स ही उसका तीस हज़ार बनता हो, लेकिन अगर वो बाईस हज़ार पाँच सौ में भरे दे के फारिग हो गया है, रहा उसका नुकसान हो गया उस ट्रांजेक्शन पे, लेकिन गवर्नमेंट ले गई है पैसे, तो इस सेंस में ये आदमी बरी जुम्मा है, इस ट्रांजेक्शन को उसने हिसाब किताब नहीं देना, ना ही उसने अगर उसका पूरे का पूरा ही अगर इसी तरह की ट्रांजेक्शन है जिस पर विद होल्डिंग हो चुकी है तो उसने इनकम टैक्स रिटर्न भी जमा नहीं करानी, बल्कि वो इनकम टैक्स रिटर्न की जगह एक स्टेटमेंट होती है, वो स्टेटमेंट सेक्शन 115 कहते हैं उसको, स्टेटमेंट अंडर सेक्शन पंद्रह, एक सौ पंद्रह, तो एक सौ पंद्रह चार ये जमा कराएगा। तो अगर उस शख्स की हंड्रेड परसेंट इनकम जो है, अगर वो फाइनल टैक्स के सेक्शंस के ज़रिए एडवांस टैक्स में गवर्नमेंट एफ बी आर ले के पास चली गई है, तो फिर वो इनकम टैक्स रिटर्न भी जमा कराने का पाबंद नहीं है, बल्कि एक स्टेटमेंट है अंडर सेक्शन एक सौ पंद्रह चार वो जमा कराएगा और अपनी ज़िम्मेदारी पूरी, उसकी ज़िम्मेदारी पूरी हो जाएगी। और अगर उसके पास इस इनकम के अगेंस्ट फिर एफ बी आर उससे हिसाब किताब नहीं लेगा। लेकिन होता क्या है कि जो एडवांस टैक्स, अब हमें यहाँ पे ये एग्जांपल पड़ी है कि जी एक शख्स से उसने साढ़े चार परसेंट लिया है गवर्नमेंट ने, अब ये फाइनल टैक्स में आता था, और फाइनल टैक्स की मजबूरी ये है कि लोगों के पास डॉक्यूमेंटेशन नहीं है, किताबें नहीं है, तो गवर्नमेंट ने एक दूसरे को विद होल्डिंग एजेंट बना दिया है कुछ लोगों को, दो जो टैक्स काट कर खुद जमा कराते हैं। एक कंपनी जो है वो विद होल्डिंग एजेंट है, तो कंपनी ने इसके बिहाफ पर काट कर वो टैक्स जमा करा दिया है। और इसका मकसद ये है कि अगर वो शख्स जो अनडॉक्यूमेंटेड इकानमी का हिस्सा है, जो पर्सन ए है, उसका शेयर पाकिस्तान की गवर्नमेंट के पास पहुंच गया है। और इसी तरह फिर हमारे पास आ जाता है मिनिमम टैक्स का कंसेप्ट। अब मिनिमम टैक्स में क्या हो रहा है कि जी टैक्स विद होल्डिंग एजेंट टैक्स तो काट रहा है, लेकिन वो फाइनल टैक्स नहीं है। होगा क्या कि वो नॉर्मल टैक्स के साथ एडजस्टेबल है। मिसाल के तौर पर यही ट्रांजैक्शन है, हम अगर इसको मिनिमम टैक्स बना लेते हैं कि सेम हमारे पास रही मिनिमम टैक्स भी सेक्शन, एक ऐसा सेक्शन जिसमें मिनिमम टैक्स लगता है और उस शख्स का विद होल्डिंग हो गई है बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये, और उस बाईस हज़ार पाँच सौ पे इधर उसका टैक्स बनता है, टैक्सेबल इनकम पे टैक्स बन गया तीस हज़ार रुपये। तो वो बाईस हज़ार पाँच सौ जो रेस का मिनिमम टैक्स के मद में एडवांस गवर्नमेंट के पास किया हुआ है, तो अब उसने जो टैक्स पे करना है साल अब मज़ीद वो करना है उसने सात हज़ार पाँच सौ। अब दूसरा सिनेरियो देख लेते हैं। अब उसकी इनकम कम हुई है, उस इनकम पे टैक्स तीस हज़ार नहीं बनता, मिसाल के तौर पर पंद्रह हज़ार बन जाता है। अब क्या होगा, अब टैक्स तो उसके पास बाईस हज़ार पाँच सौ गवर्नमेंट के पास चला गया है। अब जो मिनिमम टैक्स है इसका मतलब ये है कि जब बाईस हज़ार पाँच सौ पंद्रह हज़ार तक को तो नेट ऑफ करेगा, बाकी ये जो पचहत्तर सौ रुपये गवर्नमेंट से नॉट रिफंडेबल है, ये पचहत्तर सौ रुपये इसको नहीं मिलेगा। ठीक हो गया, समझ आ गई है आपको। और तीसरा सिनेरियो ये होता है कि जी एक मिनिमम टैक्स है, फाइनल टैक्स है, और तीसरे नंबर पर एक विद होल्डिंग की शक्ल है हमारे पास एडजस्टेबल टैक्स। जैसे आपका मोबाइल फ़ोन है, उस मोबाइल फ़ोन से आपने कोई मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल किया, उस पर टैक्स कट जाता है आपका, और पूरे साल में अगर आपका टैक्स वो कट गया है बाईस हज़ार पाँच सौ, तो उस सूरत में क्या होगा, जब आप बाईस हज़ार पाँच सौ इधर लिखेंगे तो ये फिर एडजस्टेबल टैक्स का मतलब है कि वो रिफंडेबल हो जाएगा। अब वो एफ बी आर से उसने पचहत्तर सौ रुपये वापस लेने हैं। इस सूरत में कि अगर ये जो बाईस हज़ार पाँच सौ है ये इधर एडजस्टेबल टैक्स है, अगर तो वो मिनिमम टैक्स है तो फिर ये पंद्रह हज़ार तक को एडजस्ट करेगा, नेट ऑफ करेगा और उसके बाद गौर पचहत्तर सौ रुपये जो होगा वो उसका वेस्ट हो जाएगा। और अगर फाइनल टैक्स का है बाईस हज़ार पाँच सौ तो इस सूरत में वो क्या करेगा, स्टेटमेंट अंडर सेक्शन एक सौ पंद्रह चार को जमा कराकर अपनी जिम्मेदारी पूरी करेगा और यही इसका बाईस हज़ार पाँच सौ ही इसकी टैक्सेबल इनकम बन जाएगी। अच्छा जी, सेपरेट चार्ज पे कौन से रूल अप्लाई होंगे? टैक्स इम्पोज इसे फाइनल टैक्स, ये हमने फाइनल टैक्स पर है कि ये फाइनल टैक्स होगा, जो भी सेपरेट चार्ज में जो फाइनल टैक्स वाले फाइनल टैक्स वाले रूल्स हैं वो सेपरेट चार्ज में अप्लाई होंगे। Such income is not chargeable tax under any head of income, और ये जो हमने पांच हेड ऑफ इनकम देखे हैं, ये इन पांच हेड ऑफ इनकम में ये कोई इनकम नहीं आएगी। मसलन टैक्स नॉर्मल टैक्सेबल इनकम के लिए आप इस इनकम को इन हेड्स में नहीं डालेंगे और ये सिंपल एक अलग ही रहेगी। और उसके बाद कोई अगर ख़र्चा आपने इसके अगेंस्ट किया है, मैंने आपको पहले ही कहा था कि अगर उसके अगेंस्ट फाइनल टैक्स में अगर कोई नफ़ा नुकसान हो गया है तो कोई ख़र्चा नहीं अलाउ होगा। अरे बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये उसने हर सूरत टैक्स देना ही देना है। अगर वो रे कहे जी कि मुझे तो बहुत नुकसान हो गया है तो मुझसे टैक्स ना लिया जाए, तो फिर भी उसे टैक्स लिया जाएगा, उसको खर्चों का अलाउंस नहीं मिलेगा। और इस पे फाइनल टैक्स पे ना ही कोई डिडक्टेबल अलाउंस मिलेगा और ना ही कोई टैक्स क्रेडिट मिलेगा और ना ही सेट ऑफ ऑफ एनी लॉस। अगर उसको कोई लॉस हुआ है इस साल में किसी दूसरे बिजनेस में या पिछले सालों में कोई लॉस हुआ था तो वो उसको इसके अगेंस्ट अलाउ नहीं होगा। मीन्स के हर सूरत आपने फाइनल टैक्स जो आपने पे कर दिया वो चला गया गवर्नमेंट के पास और अब वो वापस नहीं मिलेगा। The final tax payable is not reduced by tax credit allowed, foreign tax credit और टैक्स क्रेडिट और डोनेशंस। ये अभी हमने टैक्स क्रेडिट ऊपर देखे थे, उस सूरत में भी उसको कोई इसका रिलीफ नहीं मिलेगा, ये उसने देना ही देना है। और रही बात कि जी जो शख्स की लियाबिलिटी होगी वो पूरी हो जाएगी इस टैक्स को देने के बाद, उसे एफ बी आर कोई बात नहीं पूछेगा। और in case of shipping and air transport income the tax is paid in accordance with relevant section of the ordinance, और in any other case the final tax payable has been deducted at source.
शिपिंग और ये ट्रांसपोर्ट कंपनी है तो इसका ऑर्डिनेंस में एक अलग तरीका लिखा गया है, उसके मुताबिक हम फाइनल टैक्स पे करेंगे। अदरवाइज़ जो टैक्स उसका डिटेक्ट हो गया है एज सोर्स, जो विद होल्डिंग एजेंट ने टैक्स काट के जमा करा दिया है तो वह फाइनल होगा। दूसरी सूरत ये भी है कि जी एक विद होल्डिंग एजेंट है, उससे ट्रांजेक्शन हुई है, मिसाल के तौर पे एक विद होल्डिंग एजेंट से उसने विद होल्डिंग एजेंट था, कंपनी थी, उसने उसको पाँच ये पाँच लाख का सप्लाई दी है, लेकिन उसने टैक्स नहीं काटा। अब टैक्स नहीं काटा तो थी वो ट्रांजैक्शन फाइनल टैक्स की, विद होल्डिंग की थी। अब वो ट्रांजैक्शन क्योंकि फॉल करती थी इसमें फाइनल टैक्स में, रेट अप्लीकेबल था, तो उस सूरत में क्या होगा, क्योंकि टैक्स नहीं काटा तो रे फिर फाइनल टैक्स से निकल कर इसके इधर आ जाएगी। ये जो ट्रांजैक्शन होगी फिर इनकम फ्राम बिजनेस में चली जाएगी, इनकम फ्राम बिजनेस। वो इसलिए है कि टैक्स का कटना बहुत ज़रूरी है। अगर टैक्स नहीं कटा जाएगा तो फिर वो नॉर्मल इनकम बन जाएगी, नॉर्मल टैक्स में चली जाएगी, और फिर इस कंपनी से भी रिकवरी होगी और इसकी इनकम उस साल में भी इनकम फ्राम बिजनेस में चली जाएगी, क्योंकि इस पर टैक्स नहीं काटा गया। ये जो पाँच लाख रुपए है ये इनकम फ्राम बिजनेस बन जाएंगे। ये बात क्लियर हो जाए कि टैक्स काटा जाएगा तो उस सूरत में टैक्स काट कर आदमी चलान जमा कराएगा अपने नाम से कि मैंने पर्सन ए का बाईस हज़ार पाँच सौ काट लिया है, तो उस सूरत में वो फाइनल टैक्स में होगा और एफ बी आर उसे हिसाब किताब नहीं लेगा। डिविडेंड हमने देख लिया था क्या होता है, और डिविडेंड के बाद उसने जो बात की है कि tax deducted at source is treated final tax liability of the person receiving the dividend. और where any advance or loan is repaid by the shareholder of a private company, he shall be entitled to a refund of the tax paid by him as a result of such loan advance having been treated as dividend. और जब वो बंदा वही डिविडेंड में जो आखिरी हमने बात की थी कि अगर उसको जब उसने दस लाख रुपए लोन लिया था तो डेढ़ लाख रुपए उसका टैक्स गवर्नमेंट के पास चला गया था। जब वो गवर्नमेंट जब वो कंपनी को साढ़े आठ लाख रुपए वापस कर देगा तो उस सूरत में फिर उसको इंटाइटल हो जाएगा कि वो गवर्नमेंट से एफ बी आर से वो उसका रिफंड अप्लाई कर दे डेढ़ लाख रुपए का जो डिविडेंड कंपनी ने पे किया था। तो नॉर्मली रिफंड गवर्नमेंट से लेना बड़ा मुश्किल होता है। तो इस तरह की क्लास जो है ये प्रैक्टिकली इसकी अहमियत नहीं है। सिर्फ ये हो सकता है जी कि अगर उस शख्स का मज़ीद उसने टैक्स देना हो तो उसके अगेंस्ट वो एडजस्ट करा सकता है। एक कुछ एग्जांपल्स हैं। इस एग्जांपल में उन्होंने कहा जी कि कंपनी के पास, कंपनी ने अपने एम्प्लॉय, अपने शेयर होल्डर को लोन दिया है पच्चीस लाख रुपए और कंपनी के पास जो अकोमुलेटेड प्रॉफिट्स थे वो थे अठारह लाख रुपए के। तो इस सूरत में क्या होगा कि जो हमने पहली कंडीशन ये देखी थी कि जो अकोमुलेटेड प्रॉफिट में से जो कंपनी पे करेगी वही सिर्फ आपका डिविडेंड कहलाएगा। कि मीन्स के अठारह लाख तक डिविडेंड कंपनी ने दिया है और अठारह लाख पे टैक्स पंद्रह परसेंट टैक्स कैलकुलेट होगा। जो बाकी उसने सात लाख दिया है वो हो सकता है उसके पास किसी और शख्स का एडवांस आया हो, किसी कंपनी की तरफ से एडवांसेज आए हो, या किसी शेयर होल्डर ने वैसे ही पैसे पकड़ाए हो कंपनी को दस बीस पचास लाख रुपए तो उसमें से दे दी हो, तो वो डिविडेंड नहीं बन जाएगा। और इसी तरह से पेट्रोलियम कंपनी का एक एग्जांपल है। तो पेट्रोलियम नीदरलैंड की कंपनी है जिसने पाकिस्तान में एक्सप्लोरेशन ऑयल के लिए, क्रूड ऑयल के लिए और नेचुरल गैस के लिए प्लान लगाया हुआ है बलूचिस्तान के अंदर और सिंध के अंदर। तो ये हमने देख लिया था कि जी रिमिटेंस जो होगी है पा, पाकिस्तानी ब्रांच अगर भेजेगी तो टैक्सेबल तो है एज ए डिविडेंड, लेकिन जो एक्सप्लोरेशन कंपनी है उसके लिए एग्जम्पशन है। Fee for technical services of non resident, अगर कोई नॉन रेजिडेंट कोई पैसे लेता है कोई प्रोजेक्ट करने के और वो कंस्ट्रक्शन का प्रोजेक्ट होगा, असेंबली और लाइक प्रोजेक्ट है, तो उस सूरत में भी पंद्रह परसेंट टैक्स काट कर गौर इसको एफ बी आर में आपने जमा करा देना है। और अगर ऐसी कोई any Pakistan source fee for technical service receive by non resident person to which this section does not apply, अगर ऐसा सेक्शन अप्लाई नहीं होता तो फिर वो इसकी इनकम फ्रॉम बिजनेस बन जाएगी और in Pakistan of the person. और क्योंकि आउट ऑफ सिलेबस है तो इसलिए टेक्निकल सर्विसेज वाले को उन्होंने वैसे एक्सप्लेन नहीं किया। अब फाइनल टैक्स रजीम मैंने आपको बड़ी समझा दिया बड़े आसान तरीके से कि फाइनल टैक्स रजीम वही है कि इस पर टैक्स का काटना सब्जेक्ट टू सब्जेक्ट कंडीशन आ गई है, कलेक्शन और डिडक्शन ऑफ टैक्स है एज सोर्स, और जो टैक्स कलेक्टेड होगा वही आपका फाइनल टैक्स हो जाएगा। इसके बाद आप उस शख्स ने एफ बी आर को कुछ नहीं देना।
और ये नॉन एडजस्टेबल टैक्स है। अगर उसकी रे टैक्स देकर अगर उसकी कोई और ज़िम्मेदारी भी है तो उसके साथ कोई एडजस्टेबल नहीं है। अगर उसने कोई एडवांस टैक्स किसी और मद में भी दिया हुआ है तो फिर भी एडजस्टेबल नहीं होगा। रे टैक्स तो उसने देना ही देना है। अगर उसके ने कोई मोबाइल पे कोई बैंकिंग ट्रांजैक्शन पर या किसी और मद में अगर उसने कोई ऐसा टैक्स दिया है जो कि मैंने आपको बताया था कि एडजस्टेबल टैक्स है, टैक्स की मैंने आपको किस्में बताई है कि मिनिमम है, फाइनल है और एडजस्टेबल टैक्स है, जो एडवांस जाते हैं, एडवांस टैक्सेस की किस्म है। इन एडवांस टैक्सेस में अगर कोई एडजस्टेबल टैक्स दिया हुआ है तो फाइनल टैक्स देते हुए वो ये प्ली नहीं ले सकता है जी कि मेरा तो एडजस्टेबल टैक्स पहले ही दो लाख पाँच लाख फालतू गया हुआ गवर्नमेंट के पास, जो मैंने साल भर रिफंड लेना है, इस ट्रांजैक्शन पर कंपनी ने वो टैक्स काटना ही काटना है। और जो बाईस हज़ार में पाँच सौ रुपये था वो उसको नेट ऑफ अपने एडवांस टैक्स के अगेंस्ट नहीं कर सकेगा। और वही बात, अगर उसका टैक्स अगर नहीं काटा गया तो फिर वो सैलरी बन जाएगी या प्रॉपर्टी इनकम बन जाएगी या बिजनेस बन जाएगा, कैपिटल गेन बन जाएगा, अदर सोर्स बन जाएगा। सैलरी में नॉर्मली नहीं आता क्योंकि फाइनल टैक्स की जो ट्रांजैक्शन है वो ज़्यादातर वही हैं जिसमें हम बिजनेस से रिलेट करती हैं, तो नॉर्मली इनकम फ्रॉम बिजनेस बन जाता है। और इसके लिए फिर वो नॉर्मल में फिर जैसे हमने यहाँ बताया कि ये नॉर्मल टैक्स वर्किंग कैसे होती है, रे वाली जो नॉर्मल टैक्स वर्किंग है अब इसमें वर्किंग करके देगा, इसका फिर एफ बी आर ऑडिट भी करेगा, इसे एफ बी आर किताबें भी मांगेगा, और अगर उसके पास अगर हम भी इनकम ऑफ बिजनेस वाले सारे रूल भी अप्लाई होंगे, फिर वो अपने खर्चे भी इसके अगेंस्ट क्लेम करेगा, और फिर एफ बी आर उस उन खर्चों को आगे हम सेक्शन इक्कीस है वो देखेंगे, डिसअलाउ भी कर सकता है और इस प्रॉफिट को बढ़ाकर इससे मज़ीद टैक्स भी ले सकता है। और अगर उसका टैक्स काटा गया है तो फिर फॉलोइंग रूल्स अप्लाई होंगे। Such income is not chargeable tax under any head of income, किसी हेड ऑफ इनकम में कैलकुलेट नहीं होगी, कंप्यूट नहीं होगी, ये अलग ही एक सेपरेट ब्लॉक बन जाएगा। और non deduction is allowed for any expenditure, खर्चे उसको अलाउ नहीं होंगे, टैक्स पूरा कटा जाएगा। और कोई उसका लॉस है, डिडक्टेबल अलाउंस है तो उसको वो नहीं मिलेगा, कोई टैक्स क्रेडिट नहीं मिलेगा, कोई रिफंड नहीं होगा, कोई नॉन एडजस्टेड जो ऐसे अगर उसके पास ये पैसा अगर फालतू चला भी, अगर उस उस सूरत में चीज़ अगर रिफंड होगा कि अगर उसका टैक्स हमने जो बाईस हज़ार पाँच सौ काटना था, गलती से हमने तीस हज़ार जमा करा दिया है, चालीस हज़ार जमा करा दिया है, तो ऊपर की रकम होगी। वो बताएगा जी कि ट्रांजैक्शन तो मेरी एज़ पर ट्रांजैक्शन मेरा पाँच लाख में बाईस हज़ार पाँच सौ टैक्स बनता था, मेरा गलती से टैक्स ज़्यादा जमा हो गया है, तो उस सूरत में रिफंड हो जाएगा, लेकिन बाईस हज़ार पाँच सौ और इससे नीचे इसको एक रुपया भी वापस नहीं मिलेगा।
और इसको अपनी इनकम टैक्स की रिटर्न जमा कराने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि इनकम टैक्स रिटर्न के बजाय जो जमा कराएगा वो स्टेटमेंट अंडर सेक्शन एक सौ पंद्रह चार जमा कराएगा। इससे पहले फाइनल टैक्स के बहुत सारे सेक्शन थे, लेकिन इस साल हमने उन्होंने फाइनल टैक्स को ख़त्म करके मिनिमम टैक्स बना दिया है। अब फाइनल टैक्स में जो सेक्शन रह गए हैं वो इस वक्त सेक्शन 151 है, एक्सपोर्ट है और प्राइस बाउंस है। अब होता क्या है कि आपका एक प्राइस बाउंस निकलता है तो आपको पंद्रह परसेंट टैक्स काट कर स्टेट बैंक इनाम की रकम देता है। जो वो इनाम जो आपका टैक्स काट लेते हैं वो आपका फाइनल टैक्स है और इसके ऊपर फिर आपने कोई हिसाब किताब नहीं देना। और अगर दस लाख का इनाम निकला है तो डेढ़ लाख रुपए स्टेट बैंक काट लेगा और बाकी साढ़े आठ लाख रुपए दे देगा। तो अब कुछ सूरतों में ही फाइनल टैक्स रह गए। इस गवर्नमेंट ने आके फाइनल टैक्स को डिस्करेज किया है, इसलिए डिस्करेज किया है कि लोगों को मिनिमम टैक्स में लेके आए हैं ताकि लोग अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट्स को मैक्सिमम बनाएं। इससे पहले फाइनल टैक्स वाले बुक्स ऑफ अकाउंट्स का से उनसे पूछा नहीं जाता था और जो भी वो मुनाफा कमा रहे थे वो सारे का सारा, चाहे वो ज़्यादा कमाएं तो वो फाइनल टैक्स की सूरत में हिसाब किताब से एफ बी आर से के डोमेन से बाहर निकल जाते थे। इस साल मैक्सिमम गवर्नमेंट ने फाइनल टैक्स के जो सेक्शंस थे वो सब के सब मिनिमम टैक्स में इंक्लूड कर दिए हैं। और मिनिमम टैक्स वाला क्या होगा कि वो है तो वो नॉर्मल टैक्स इस, इसी तरह ही कैलकुलेट करेगा, लेकिन जब वो एडवांस टैक्स को वापस तो नहीं करेगा, रिफंड नहीं बनेगा, लेकिन अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट्स वो एफ बी आर को देने का पाबंद है। इसी तरह 151 अगर आपने बैंक में पैसे जमा कराए हुए हैं तो वो बैंक आपको मुनाफा देगा, तो कुछ टैक्स का दस परसेंट टैक्स काट के गवर्नमेंट को जमा करा देगा। और अगर आप पाकिस्तान से बाहर कोई अपना गुड्स एक्सपोर्ट करते हैं तो अगर आपने ऑप्शन नहीं लिया वो नॉर्मल टैक्स रजीम का उस बिजनेस ने, तो उसके लिए फिर वो एक सौ चौवन का सेक्शन होगा, एक्सपोर्ट टैक्स होगा, वो तमाम का तमाम फाइनल टैक्स होगा और इसके बाद उसने उसका कोई हिसाब किताब नहीं देना। मिनिमम टैक्स रजीम भी हमने डिस्कस कर लिया है। मिनिमम टैक्स क्या चीज़ है कि ऐसा टैक्स जो हमने पे तो कर दिया है लेकिन वो फाइनल नहीं है। जब हमारी टैक्स लियाबिलिटी बनेगी साल के बाद तो जो सा मिनिमम टैक्स हमारा साल के अंदर एडवांस टैक्स की सूरत में जमा होता रहा है ट्रांजैक्शन टू ट्रांजैक्शन वाइज किसी भी सूरत में, तो जो ट्रांजैक्शन टू ट्रांजैक्शन वाइज जो टैक्स जमा होता रहा तो वो सब हम प्लस करेंगे और प्लस करने के बाद जो हमारी टैक्स लियाबिलिटी बनेगी उसके अगेंस्ट हम एडजस्ट कर लेंगे। अगर हमारा मिनिमम टैक्स साल के अंदर विद होल्डिंग हो गई है ट्रांजैक्शन टू ट्रांजैक्शन वाइज दो लाख रुपए और मेरा टैक्स साल के बाद बना है ढाई लाख रुपए, तो मैं पचास हज़ार जमा कराऊंगा, पचास और दो लाख रुपए का क्लेम मैं ले लूँगा। लेकिन अगर मेरा टैक्स ही एक लाख रुपए बनता था तो फिर मेरा बाकी एक लाख रुपए ज़ाया हो जाएगा, वो गवर्नमेंट के पास एक्सेस चला जाएगा। तो ये भी एक हमारे पास आगे मैं बताऊंगा कि इसकी हमने वर्किंग कैसे करनी होती है। ये भी टेक्निकल वर्किंग्स होती हैं कि हम अपने टैक्स का मैक्सिमम प्रॉफिट कैसे ले सकते हैं मिनिमम टैक्स का। जो मिनिमम टैक्स में सेक्शन आते हैं वो एक सेक्शन एक सौ तेरह है, मिनिमम टैक्स ऑन टर्नओवर। अगर आपने इम्पोर्ट की है ऑयल वगैरह पैकिंग मटेरियल 148 एट में। इसी तरह कमर्शियल इम्पोर्टर है, कमर्शियल इम्पोर्टर अगर आप कोई चीज़ इंपोर्ट करता है तो वो भी मिनिमम टैक्स में आएगी। इससे पहले तो फाइनल टैक्स में रहा है सेक्शन सारे, मतलब हमेशा फाइनल टैक्स में रहा है, लेकिन इस साल इसको मिनिमम टैक्स में ले आए हैं। कमर्शियल इम्पोर्टर उसे कहते हैं जो किसी दूसरे मुल्क से इंपोर्ट करके अशिया को बगैर किसी प्रोसेसिंग के वैसे ही बेच दे, तो वो कमर्शियल इम्पोर्टर कहलाता है। और इसी तरह टैक्स डिडक्शन सोर्स दस percent from gross amount of services rendered under section एक सौ तिरपन for all person other than the company. अगर किसी शख्स ने सर्विसेज दी हैं, मिसाल के तौर पर चार्टर्ड अकाउंटेंट किसी सर्वि किसी कंपनी को सर्विसेज दे रहा है, तो उस कंपनी की दस परसेंट टैक्स जो काटा जाएगा वो मिनिमम टैक्स होगा। और इसी तरह अगर कोई फैक्ट्री कोई मैन्युफैक्चरिंग प्रीमिसेस है और वो मैन्युफैक्चरिंग करते हुए बिजली इस्तेमाल करती है तो साल के अंदर उसका तीन सौ सात रुपये के ऊपर, तो तीन सौ सात रुपये तक जो साल का टैक्स होगा पर एनम वो मिनिमम होगा। और तीन सौ सात रुपये के ऊपर अगर उसने टैक्स पे किया है गवर्नमेंट को वापडा के ज़रिए, तो फिर वो जो होगा वो एडजस्टेबल टैक्स होगा, वो रिफंडेबल हो जाएगा उसको। अब सबसे अहम सेक्शन है जो हमारे पास वो सेक्शन एक सौ तेरह है, जिसके ज़रिए एफ बी आर और गवर्नमेंट जो है हमारी टैक्स कलेक्ट कर रही है। थोड़ा सा ये आपको वो बुरा भी लगेगा, लेकिन इस ची, इन चीज़ों को हमने नहीं देखना, ये अदालतों का काम है। और हमारी सुप्रीम कोर्ट ने सेक्शन एक सौ तेरह को जायज़ करार दिया हुआ है कि जी ये गवर्नमेंट का अख्तियार है कि वो टैक्स एक सौ तेरह के ज़रिए ले सकती है। इस सेक्शन की बड़ी पुरानी हिस्ट्री है, हिस्ट्री पे तो हम नहीं जाते, लेकिन शुरू शुरू में जब गवर्नमेंट ने इसलिए लगाया था कि पाकिस्तान क्योंकि एक तरक्की पजीर मुल्क है और गवर्नमेंट के पास वसाइल नहीं है तो टैक्स पूरा लोग देते नहीं हैं, तो उन्होंने ये किया कि हर शख्स को उन्होंने कहा जी कि क्योंकि आपके पास हमें उम्मीद नहीं है कि आप हमें पूरा टैक्स देंगे, किताबें आपके पास नहीं है, हम आपकी कैलकुलेशन भी नहीं कर सकते, तो आप ऐसा किया करें कि आप जितनी भी सेल करेंगे, टर्नओवर करेंगे, उसका हमें पॉइंट फाइव परसेंट टैक्स की सूरत में देंगे, जो मिनिमम टैक्स होगा ये गवर्नमेंट का होगा, ये आपको वापस नहीं मिलेगा।
उस सूरत में क्या हुआ कि ये पहले एक आधा परसेंट रहा कई साल, फिर गवर्नमेंट के अखराजात जब पूरे नहीं हुए तो उन्होंने इसको वन परसेंट किया। पिछले साल वन पॉइंट टू फाइव परसेंट था और अब 2020 जो आने वाला साल है इसमें इसको उन्होंने one point five percent one point five कर दिया है। मिसाल के तौर पर अगर मेरी अगर सौ रुपये का टर्न ओवर अगर होता है, सौ रुपये की मैं एक चीज़ बेचता हूँ तो मैंने डेढ़ रुपये वन पॉइंट फाइव रुपीज़ गवर्नमेंट को देना है। ये अप्लाई किस पे होगा? शुरू शुरू में सिर्फ एक कंपनी के ऊपर अप्लाई होता था, लेकिन उसके बाद उन्होंने उसका दायरा कार बढ़ाया और इंडिविजुअल की सूरत में जो एक आम शख्स जैसे हम हैं, शनाख्ती कार्ड जैसे हमारा, तो अगर हमारी एक करोड़ से ऊपर की सेल हो जाएगी साल दो हज़ार सतारह इसके बाद के सालों में, तो उस सूरत में भी हम वो शख्स भी देगा। और एक करोड़ रुपए आपको पता है कि कुछ भी नहीं है इस वक्त। फूड फेस्टिवल और इस तरह के कितने भी इदारे हैं, आराम जो एक अच्छे डिपार्टमेंटल स्टोर है उनकी एक करोड़ से ऊपर सेल हो जाती है आराम से। और इसी तरह के फर्म है और फर्म की भी एक करोड़ से ऊपर की सेल हो जाती है दो हज़ार सतारह और उसके बाद, तो उस सूरत में फिर उसने चाहे उसको लॉस हो जाए, अगर पिछले साल के अगर उसको लॉस अवेलेबल थे फॉर सेट ऑफ, अगर उसको टैक्स से एग्जम्पशन भी है और अगर उसको टैक्स क्रेडिट वगैरह भी मिल जाते हैं, जैसे हमने अभी डिस्कस किया था कि जी पे टैक्स क्रेडिट वगैरह उसको मिल रहे हैं, अगर उसको टैक्स क्रेडिट भी मिल जाते हैं और ये बिज़नेस, ये तो हमने सैलरी का सिनेरियो बनाया था, अगर ये बिज़नेस का सिनेरियो देखा जाए तो उस सूरत में भी अगर टैक्स क्रेडिट इसको मिल के भी डिडक्टेबल अलाउंस मिलकर भी और इस तरह के सिनेरियो बन के भी उसने फिर भी इसका इस रकम का सोलह लाख का चौबीस हज़ार रुपये साल का देना है। वैसे उसको कोई टैक्स नहीं बनता, तो उस सूरत में भी उसने चौबीस हज़ार रुपये साल का देना है। और इसी तरह हर शख्स ने मिसाल के तौर पर पंद्रह लाख वाले ने बाईस हज़ार पाँच सौ देना है, बारह बारह लाख जिसकी अगर टर्न ओवर हुआ पूरे साल में तो अठारह हज़ार देना है और तेरह हज़ार पाँच सौ देना है। अब ये अगर सोलह लाख वाला चौबीस हज़ार दे रहा है तो ये देखें अभी सोलह लाख तो वैसे एक दस एक करोड़ से नीचे है, तो इसको हम अगर एक सिफर बढ़ा देते हैं तो उस सूरत में देखेंगे एक करोड़ सात लाख की सूरत में उसने दो लाख चालीस हज़ार रुपये गवर्नमेंट को देना ही देना है, चाहे उसको नफ़ा हुआ है चाहे नुकसान हुआ है। मीन्स के अगर आपको लॉस भी हो जाए तो उस सूरत में भी आपने ये टैक्स देना है। है तो ये ज़ालिमाना टैक्स, लेकिन अब इस बात का तयन करना कि उसको लॉस हुआ है तो किताबों की ज़रूरत है, और क्योंकि पाकिस्तान में किताबें नहीं हैं तो फिर गवर्नमेंट ने टैक्स लगा के अपने अखराजात पूरे करने के लिए और टर्नओवर को छुपाना इसलिए थोड़ा सा आपके जहन में आ रहा होगा जी कि ये भी तो हमने बताना है कि जी हमारा टर्नओवर कितना हुआ है। तो अभी ठीक है, आप सही सोच रहे हैं। तो अब अगर विद होल्डिंग टैक्स की भी आपने देखा है कि अगर आप किसी शख्स को कोई माल बेचते हैं तो वो आपकी विद होल्डिंग कर लेता है। अब यहाँ पे उसने पाँच लाख का माल बेचा तो उसकी बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये विद होल्डिंग होगी और गवर्नमेंट को चला गया। अब इस सिनेरियो को देखें तो इसका मतलब कि पाँच लाख रुपए का रिकॉर्ड तो उसकी सेल का गवर्नमेंट के पास जा चुका है। इसी तरह अगर आपने बैंक्स के ज़रिए कोई लेन देन किया है, कोई पेमेंटें आपको बैंक्स में आई हैं, तो अब एफ बी आर सबसे पहले बैंक्स को चेक करता है कि अगर आपके पास में पैसा कितना आया है। जितना पैसा आया है वो तो आपकी सेल है, टर्नओवर है। मास हुआ है कि जी आप अगर ये बताएं जी कि मैंने बैंक नंबर ए से बैंक नंबर बी में पैसे भेजे हैं, मिसाल के तौर पर एम सी बी से रूबीएल में पैसे ट्रांसफ़र किए हैं, वो मेरे ही पैसे थे। रूबीएल के मैनेजर ने रिक्वेस्ट की थी कि जी मुझे दो करोड़ रुपए ट्रांसफ़र कर दें, मुझे फंड्स चाहिए। तो उस सूरत में तो वो टर्नओवर से आप बाहर आ जाएंगे अगर आप एक्सप्लेन नहीं कर पाते। तो फिर अगर बैंक में करोड़ों रुपए जो आ रहे हैं जा रहे हैं वो आपका एफ बी आर टर्नओवर बना लेता है। तो वही इदारे जो बचे हुए हैं जो बैंक के ज़रिए काम नहीं कर रहे या जिनकी विद होल्डिंग नहीं हो रही, वो अपनी मर्ज़ी का फिर भी टर्नओवर दिखा सकते हैं, जिसको हमने टैक्स अवॉइडेंस बताया था। लेकिन एफ बी आर के पास ऐसा कोई मैकेनिज़्म नहीं है कि उसको वो पकड़ सके। और तीसरी सूरत जो सबसे अहम है, आपकी शॉप पे एक इंस्पेक्टर आएगा और इंस्पेक्टर आपकी शॉप शॉप पे आके देखेगा कि जी इस शख्स के पास स्टॉक कितना पड़ा है। आप इस स्टॉक को भी आप नहीं छुपा सकते। मिसाल के तौर पर अगर आपने एक इंस्पेक्टर आया आपकी शॉप पे और वो रफ़ आइडिया लेता है, कैलकुलेशन करता है दुकान पर खड़ा होकर जी कि आपके पास इतने का स्टॉक पड़ा है। अब स्टॉक उसने अंदाज़ा लगाया तो पता लगा जी आपकी दुकान पर पचास लाख रुपए का स्टॉक पड़ा है। अब वो क्या करेगा, वो एक फार्मूला लगाएगा। फार्मूला नहीं लगाएगा जी कि अगर आप रिटेलर हैं तो ये आपने साल में पाँच बार तो लाजमी बेचेंगे स्टॉक, फाइव टाइम्स। और अगर आप होलसेलर हैं तो it means कि आपने ये सामान दस टाइम्स तो आपने लाजमी बेचा है। तो इसको वो क्या करेगा, पाँच से ज़रब दे देगा, ये आपका टर्नओवर बन गया जी। और अगर इसको वो दस से ज़रब दे दे, मीन्स के अगर आपके पास ये टर्नओवर बन गया और इस पर आपने टैक्स लेन कितना देना है, डेढ़ परसेंट अगर इस साल का बनता है तीन लाख पचहत्तर हज़ार इस शख्स ने देना है। और इसी तरह इस शख्स ने भी सात लाख पचास हज़ार रुपये गवर्नमेंट को देना ही देना है। अब इसमें अगला सिनेरियो क्या है कि जो सबसे अहम बात है वो ये है कि ये टैक्स कब लगेगा आपके ऊपर, उसने तीन लाख पचहत्तर हज़ार रुपये कब लगेगा? वो उस सूरत में लगेगा जब आपकी जो टैक्सेबल इनकम है उस पर जो टैक्स आपने कैलकुलेट किया है वो तीन लाख पचास हज़ार से कम बना है। मिसाल के तौर पर लॉस हो गया आपको, ऐसे समझ लें कि टैक्सेबल इनकम आपकी बनती है, टैक्सेबल इनकम के ऊपर जो टैक्स बनता है आपका, टैक्स ऑन टैक्सेबल इनकम, ये हमारे पास सिनेरियो नंबर एक है। इसमें क्या किया कि टैक्स ऑन टैक्सेबल इनकम आपका बनता है चार लाख रुपए, तो उस सूरत में आपने कुछ नहीं देना, चार लाख रुपए ही देना है। ये मिनिमम टैक्स उस सूरत में एप्लीकेबल नहीं है। मिनिमम टैक्स एप्लीकेबल कब होगा? जब सिनेरियो आपका बदल जाएगा और ये आपका मिसाल के तौर पर टैक्स बना आपका नॉर्मल टैक्स साढ़े तीन लाख रुपए, तो उस साढ़े तीन लाख की सूरत में क्या हुआ कि आपके पास मिनिमम टैक्स का मतलब है कि जी इतना आपने तीन लाख पचहत्तर हज़ार तो देना ही देना है। अब आपकी जो टैक्स एबल इनकम पर टैक्स बना वो साढ़े तीन लाख बना है, तो मीन्स के आपने पच्चीस हज़ार रुपये, साढ़े तीन लाख रुपये तो आपने देना ही देना था गवर्नमेंट को टैक्स ऑन टैक्सेबल इनकम का, और पच्चीस हज़ार रुपये आप मजीद एज ए मिनिमम टैक्स दे रहे हैं। होता कब है नुकसान? जब आपको इस टैक्स का जो ज़ालमाना आप कहते हैं जी कि ये ज़ालिम टैक्स है, उस सूरत में होता है जी अगर आपको लॉस हो गया है। लॉस होने की सूरत में आपने एक रुपया भी नहीं देना था, लेकिन जब लॉस हुआ है तो गवर्नमेंट बजाय कि आपको रिलीफ देने के वो तीन लाख पचहत्तर हज़ार रुपये आपसे एडवांस टैक्स ले जाएगी। अब जो इस साल एडवांस टैक्स मेरा तीन लाख पचहत्तर हज़ार चला गया है, अब अगले साल नेक्स्ट ईयर क्या करेंगे हम, चेक करेंगे जी कि इस साल मेरी नॉर्मल इनकम कितनी बनती है, और उस नॉर्मल इनकम पे आप टैक्सेबल इनकम निकाल लेंगे। टैक्सेबल इनकम निकालने के बाद आपको पता लगेगा जी कि आपको टैक्सेबल जो टैक्स क्रेडिट है आपका, जो टैक्स बनता है आपका साल का, वो तो बनता है। इस साल तो मुनाफा भी बहुत ज़्यादा हुआ है, बिजनेस आपका बूम पे चला गया है और बूम पे जाने की वजह से आपको दस लाख रुपए का टैक्स लग गया है। अब जो दस लाख रुपए का टैक्स लग गया है आपके पास, आपने अपनी सेल देखी, इस सेल पे भी टर्न ओवर टैक्स आपका बनता है। इस सेल पे आपका टर्न ओवर टैक्स बना इस साल, पिछले साल आपका बना था तीन लाख पचहत्तर हज़ार, इस साल आपका बना चार लाख रुपए। अब हुआ क्या है जी, ये आपका अगले साल का नेक्स्ट ईयर का मिनिमम टैक्स है एक सौ तेरह का।
अब तीन लाख पचहत्तर हज़ार आपने अगले पिछले साल दिया हुआ है, चार लाख इस साल बनता है। मीन्स के आपके पास जो अगर आप एक दस लाख में से चार लाख रुपए माइनस करें तो छः लाख रुपए आपने मज़ीद देना है। लेकिन आप गवर्नमेंट ने थोड़ा सा रिलीफ दिया है आपको कि नहीं, ये जो टैक्स आपने पिछले साल फालतू पे किया था अपने टैक्सेबल इनकम के ऊपर, वो आपको अगले पाँच साल के लिए अवेलेबल होगा एडजस्ट करने के लिए, available for adjustment in next five years, कि आप इन पाँच साल तक इस टैक्स को अपने नॉर्मल टैक्स के अगेंस्ट, नॉर्मल टैक्स लायबिलिटी के अगेंस्ट एडजस्ट कर सकते हैं। और इसमें आपने क्या किया, छः लाख रुपये आपका नॉर्मल टैक्स बनता है, पेएबल बनता है, तो उस सूरत में क्या करेंगे आप, अगले साल छः लाख में से तीन लाख पचहत्तर हज़ार रुपये, ये जो आपको तीन लाख पचहत्तर हज़ार आया हुआ है, फालतू गया हुआ है आपका पिछले साल जो आपने पे किया था नुकसान होने की सूरत में एडजस्ट करेंगे, और फिर आपने इस साल जो गवर्नमेंट को देना है पैसा वो दो लाख पच्चीस हज़ार देना है। दो ठीक हो गया जी। और अगर रे टैक्स आपका मिसाल के तौर पर अगर दस लाख की जगह हम हिसाब लगा लें छः लाख बनता है, तो छः लाख में क्या हुआ जी, आपने चार लाख रुपए आपका इस साल का मिनिमम टैक्स बनता है वो आपने देना ही देना है। मतलब टर्नओवर तो आपने हर साल देना है, तो इसको तो आपने माइनस नहीं करना। मतलब छः लाख आपने ये तो आपका मिनिमम टैक्स बनता है, अब आपने मज़ीद चार लाख, ये चार लाख तो देना ही देना है आपने, दो लाख रुपए मज़ीद आपने अपने नॉर्मल टैक्स का भी देना है। अब दो लाख रुपए जो है वो इसमें से आपको तीन लाख पचहत्तर हज़ार रुपये अवेलेबल है पिछले साल का मिनिमम टैक्स एडजस्ट करने के लिए। अब आपने क्या किया कि एक लाख पचहत्तर हज़ार रुपये इसमें से फिर भी आपके पास तीन लाख पचहत्तर हज़ार में से एक्सेस है वो बच गया है, क्योंकि ये तो पूरे का पूरा इसमें से माइनस हो गया, ये तो अब ज़ाया हो गया, ये हमें आगे कैरी फॉरवर्ड नहीं होगा, क्योंकि हमने ये छः लाख देना था, चार लाख तो पूरा एडजस्ट कर लिया इस साल का, ये हम चार लाख रुपए दे रहे हैं। प्लस हम क्या कर रहे हैं कि दो लाख जो हमने टैक्स देना था उसमें से तीन लाख पचहत्तर हज़ार रुपये हमने एडजस्ट कर लिया। मीन्स के जो हम इस साल जो कैश देंगे वो सिर्फ कैश देंगे चार लाख रुपए, और उसके बाद एक लाख पचहत्तर हज़ार रुपये मज़ीद हमारे पास अगले साल के अगर हमारा कोई मुनाफा मज़ीद अच्छा हो जाता है, जो मिनिमम टैक्स से भी ज़्यादा बनता है, उससे हम अगले मज़ीद चार सालों तक एडजस्ट कर सकते हैं और इस तरह एक सर्कल बन जाता है। और अगर वही पुराना हम केस लेते हैं दस लाख वाला, तो उस सूरत में क्या हुआ था कि उस सूरत में दस लाख में के चार लाख हमने दे दिया, प्लस छः लाख रुपए मजीद देना था, तो इसमें से हमने तीन लाख पचहत्तर हज़ार एडजस्ट कर लिया, दो लाख पच्चीस हज़ार रुपये गवर्नमेंट को अब हम देंगे छः लाख पच्चीस हज़ार रुपये गवर्नमेंट को टैक्स देंगे। ठीक हो गया। अच्छा, इसमें फिर एक एक्सप्लेनेशन आई हुई है, वो ये है कि अगर आपने जो फाइनल टैक्स है आपके पास, उस फाइनल टैक्स के साथ इसकी एडजस्टमेंट नहीं होगी। मिसाल के तौर पर ये आपके पास, मैंने आपको बताया था कि जी आपके पास दो तरह के टैक्स हैं, एडजस्टेबल टैक्स और मिनिमम टैक्स। अगर आपका इस केस में एडजस्टेबल टैक्स, मतलब इधर आपने देना है तीन लाख पचहत्तर हज़ार रुपये और साल के दौरान ड्यूरिंग the year आपकी विद होल्डिंग हो गई है ट्रांजैक्शंस पर जिनकी नेचर एडजस्टेबल है और फिर मिनिमम है और फाइनल भी है। उसमें फाइनल आपके पास साल के दौरान हुई है। अभी हम ये वाला सिनेरियो नहीं देख रहे, इसके लिए ना आप इसको डिस्कार्ड कर दें, क्योंकि हम मिसाल के तौर पर टैक्स तीन लाख पचहत्तर हज़ार रुपये ही बनता है, तो हम उसी को देख रहे हैं कि तीन लाख पचहत्तर हज़ार वाले सिनेरियो को देख रहे हैं कि हमारा जो है वो डिटेलर है एक, जिसका हम टैक्स कैलकुलेट कर रहे हैं। एडजस्टेबल टैक्स इसका कट गया एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये, मिनिमम टैक्स कट गया इसका मिसाल के तौर पर पैंसठ हज़ार रुपये, और फाइनल टैक्स भी इसका कट गया एक लाख मतलब दो लाख रुपये इसका फाइनल टैक्स कट गया। अब तीन लाख पचहत्तर हज़ार में से एडजस्टेबल और और मिनिमम टैक्स को इसको अवेलेबल है फॉर एडजस्टमेंट, के ये इसका मतलब टैक्स इसका जाता रहा है साल के दौरान गवर्नमेंट के पास ट्रांजैक्शन और ट्रांजैक्शंस। अब हुआ क्या है कि जी हमारे पास ये दो टैक्सेस जो हैं एक लाख नब्बे हज़ार बन के हमारे पास एडजस्टेबल एंड मिनिमम। इस सूरत में क्या हुआ है कि आपने क्या करना है, एक लाख नब्बे हज़ार में से तीन लाख पचहत्तर हज़ार आप माइनस करेंगे और इतना आप टैक्स चलान बना के जमा करा देंगे। लेकिन ये जो दो लाख रुपए आपका गया हुआ है फाइनल टैक्स की आपने नेचर देख ली थी कि ये किसी के साथ नेट ऑफ नहीं होता, तो ये दो लाख रुपए अलहदा से एक सेपरेट ब्लॉक बनकर इसकी इनकम अलहदा से कैलकुलेट करेंगे। वो एक तरीका मैं आपको जब हम बिजनेस इनकम करेंगे तो उसमें समझा दूंगा कि इसको फाइनल टैक्स की इनकम हमने कैसे कैलकुलेट करनी है। तो बेसिकली हम एक लाख नब्बे हज़ार और एक लाख पचासी हज़ार को हम एडजस्ट करके, क्योंकि ये भी हमारा अपना ही कैश गया हुआ है साल के दौरान में, एक लाख नब्बे हज़ार हम एडजस्ट कर लेंगे तीन लाख पचहत्तर हज़ार में से और फिर एक लाख पचासी हज़ार में चीज़ जमा करा देंगे। तो ये भी इसका एट्रीब्यूट में है कि जब मिनिमम टैक्स होगा उसका टैक्स मिनिमम जो आपका सेक्शन एक सौ तेरह का मिनिमम टैक्स है इससे एडजस्ट नहीं होगा। और ये जो फाइनल टैक्स है बेसिकली इसको डील करता है सेक्शन वन सिक्सटी नाइन। और इसी तरह के tax payable under super tax for rehabilitation of temporary displaced person section four B में भी अगर आपने दे दिया है, मतलब फाइनल टैक्स अगर आपने दे दिया है तो वो मिनिमम टैक्स से एडजस्ट नहीं होगा। मिनिमम टैक्स से सेक्शन अब देखें यहाँ पर कंफ्यूजन आती है कि जी कि ये मिनिमम टैक्स कौन सा है। ये बेसिकली होता क्या है कि ये मिनिमम टैक्स दूसरा है सेक्शन एक सौ तेरह के अलावा। इनको हमने बेसिकली फाइनल और मिनिमम टैक्स जो है ये फिक्शन ऑफ लॉ है। ये बेसिकली आप ऐसा समझ लें कि एक्चुअल टैक्स नहीं है आपका, लेकिन गवर्नमेंट की ख्वाहिश है कि जी आप इसको पे करें, और इसके लिए ना ये एक फिक्शन है, एक मफरूज़ा है सारा। इस मफरूज़े के तहत वो आपसे फिक्शन है, एक मफरूज़ा है, और इस मफरूज़े के ऊपर ये आपका जो मिनिमम ये जो और फाइनल टैक्स है इस पर ये काम करता है। इसके अलावा कोई डेफिनेशन नहीं है कि फाइनल टैक्स क्या होगा, मिनिमम टैक्स क्या होगा। मिनिमम टैक्स सेक्शन 113 में डिफाइन है, सेक्शन 113 देख लिया है, लेकिन इसके अलावा कुछ विद होल्डिंग जो पहले एडजस्ट शुरू शुरू में जब विद होल्डिंग का कंसेप्ट आया था कि हम अवाम से टैक्स पेयर से साथ साथ ट्रांजैक्शन वाइज पैसे लेते रहें ताकि गवर्नमेंट का साथ साथ रनिंग एक्सपेंसेस पूरे होते रहें, उस वक्त यही कंसेप्ट आए थे कि जी एडजस्टेबल हुआ करेगा। लेकिन बाद में गवर्नमेंट ने कहा जी कि एडजस्टेबल होने के बाद क्या होता है कि साल बाद लोग रिफंड लेने आ जाते हैं और रिफंड देते हुए फिर हम खाली हो जाते हैं। उन्होंने फिर आहिस्ता आहिस्ता कुछ टैक्सेस की नेचर मिनिमम करना शुरू कर दी। मीन्स के आपको अरे एडजस्ट तो हो जाएगा आपकी टैक्सेबल लायबिलिटी के अगेंस्ट कि आपका टैक्स बनता है मिसाल के तौर पर तीन लाख पचहत्तर हज़ार इसके अगेंस्ट एडजस्ट तो हो जाएगा, लेकिन ये आपको वापस नहीं होगा।
अब अगर अब अगर टैक्स लियाबती में एडजस्टेबल टैक्स ही आपका बहुत ज़्यादा बनता है, ख़ास तौर पर टैक्सेबल टैक्स ही आपके पास एडजस्टेबल टैक्स है वो आपके पास चला गया है तीन लाख पच्चीस मसलन तीन लाख पचास हज़ार। तो इस सूरत में क्या हुआ कि जी आपके पास ये जब टैक्स चलान अब आपके पास रिफंड बनने लगा है चालीस हज़ार रुपये का, ऐसा नहीं होगा। इसलिए ऐसा नहीं होगा कि आपके पास ये जो एडजस्टेबल टैक्स है तीन लाख पचास हज़ार रुपये, इसमें से तीन लाख पचहत्तर हज़ार तो नेट ऑफ हो गया, तो मिनिमम टैक्स है आपके पास पैंसठ हज़ार रुपये। अब आपके पास दो सूरतें हैं, पहले आप मिनिमम टैक्स को इसके अगेंस्ट नेट ऑफ कर लें, फिर एडजस्टेबल टैक्स को कर लें, फिर आपका रिफंड बन जाएगा। दूसरी सूरत रहेगा अगर आपके पास एडजस्टेबल टैक्स नहीं है और यही आपके पास चार लाख पैंसठ हज़ार रुपये हो गया है, तो उस सूरत में क्या होगा कि नब्बे हज़ार रुपये का जो रिफंड नहीं बनेगा बल्कि आपका वेस्ट हो जाएगा। ठीक हो गया। ये है बेसिकली फिक्शन है, मिनिमम टैक्स भी है आपका, ये भी एक फिक्शन है, फाइनल टैक्स है ये भी एक फिक्शन है। एक एडवांस टैक्स को उन्होंने एफ बी आर ने फिक्शन के ज़रिए आपका एक कंसेप्ट दे दिया है जी कि अब आपके साथ मिनिमम टैक्स हो, अगर 113 के अलावा जो मिनिमम टैक्स होगा वो सेक्शन 113 के मिनिमम टैक्स को भी नेट ऑफ कर सकता है, प्लस आपका नॉर्मल टैक्स लियाबती है उसको भी नेट ऑफ कर सकता है, लेकिन वापस नहीं मिलेगा। और एडजस्टेबल टैक्स है वो तो मसलन हर चीज़ को वो एडजस्ट करेगा। और अगर वो आपके पास नॉर्मल टैक्स जो आपका बनता है, टैक्सेबल टैक्स जो आपने पे करना है साल का, आपकी नहीं टैक्सेबल इनकम पे, अगर उससे फालतू चला गया है वो आपका रिफंड होगा, गवर्नमेंट उसको एफ बी आर उसको वापस करेगा। अब आते हैं, इसको क्लोज़ करते हैं, काफ़ी हो गया आज। तो मेन डेफिनेशन जो है वो, अच्छा इसमें देख लें कि मिनिमम टैक्स ज़रूरी नहीं कि जी 1.5% भी हो, कुछ प्रोडक्ट्स पे पॉइंट टू भी है, पॉइंट फाइव भी है, वो मैं आपको उनकी शक दे दूंगा, लेकिन वो मसलन कि फ्लोर मिल है इसमें पॉइंट टू किया हुआ है ताकि आटा जो है वो सस्ता लोगों को मिले। तो इसकी मैं आपको कंपोजिशन चार्ट है मिनिमम टैक्स का 113 का वो मैं दे दूंगा आपको, वो देख लें। और सबसे अहम सेक्शन है इस वक्त मार्केट में एफ बी आर का सारा फोकस और पाकिस्तान की इकॉनमी इसी सेक्शन के ऊपर चल रही है। इससे पहले आज से दो साल पहले तक जो ग्रॉस लॉस की सूरत में अगर किसी कंपनी को ग्रॉस लॉस हो गया है उस सूरत में मिनिमम टैक्स एप्लीकेबल नहीं था, लेकिन दो साल से एफ बी आर ने वो भी कंसेप्ट ख़त्म करके एक और जुल्म किया है कि कंपनी ग्रॉस लॉस में जा रही है, मीन्स कि अगर उसको ऑपरेशंस के ऊपर ही लॉस हो रहा है तो उस सूरत में भी अब उसने मिनिमम टैक्स देना है। दो साल पहले तक अगर ग्रॉस लॉस कंपनी थी आप ऐसा समझ लें कि ग्रॉस लॉस और ग्रॉस नेट नेट लॉस, ये दो कंसेप्ट आपने अकाउंटेंसी में देखे होंगे। तो अकाउंटिंग में जब आपने देखे रहे कंसेप्ट तो आप ग्रॉस लॉस की सूरत में पहले मिनिमम टैक्स सेक्शन 113 का नहीं लगा करता था, लेकिन दो साल से अब भी लगना शुरू हो गया। और टर्नओवर सबसे अहम चीज़ है कि कौन सा है टर्नओवर ये है कि जी कि ग्रॉस सेल अगर आपने की है, इसमें से आपने सेल टैक्स एक्साइज ड्यूटी वगैरह माइनस कर देंगे, डिस्काउंट्स अगर आपने इनवॉइस के ऊपर दिया किसी को तो वो माइनस कर देंगे। मिसाल के तौर पर अगर आपने एक करोड़ का माल अगर आपने पचानवे लाख का बेचा है और आपने लिख दिया है कि करोड़ की चीज़ थी और आपने पचानवे हज़ार रुपये पाँच लाख डिस्काउंट दिया, तो वो माइनस करने के बाद आप इसको वो आपका टर्नओवर बन जाएगा। और उस सूरत में टर्नओवर जो आपका फाइनल टैक्स जिसके ऊपर आपने फाइनल टैक्स की ट्रांजैक्शंस की हैं वो इसका इस सेक्शन के लिए टर्नओवर कैसा नहीं बनेंगे। इसकी एग्जांपल दोबारा मैं समझा देता हूँ कि आपका ये दो करोड़ पचास लाख रुपए का टर्नओवर हुआ है, अगर इसमें कुछ ऐसी ट्रांजैक्शन है जिस पर एफ बी आर उसका advance tax as a final tax ले रहा है तो वो फिर वो टर्नओवर बनाते हुए वो माइनस हो जाएंगे। अगर आपने इसमें से पचास लाख का ऐसा माल बेचा है जो कि फाइनल टैक्स में एडवांस टैक्स चल, चला गया है, टैक्स आपका जमा हो गया है एज ए फाइनल टैक्स, तो फिर आप इसमें से वो जो पचास लाख रुपए है वो माइनस कर देंगे। और ये आपका दो करोड़ टर्नओवर टैक्स बन जाएगा, मतलब टर्नओवर बन जाएगा आपका। तो इसमें से टर्नओवर बनाते हुए आपने ये ख्याल करना है कि इसमें से फाइनल टैक्स की जो सेल है वो नहीं डालनी। ये आपको मसलन के रिलीफ दिया है कि जी अगर फाइनल टैक्स का टैक्स अलहदा हो गया तो डबल बर्डन डबल टैक्सेशन ना हो जाए कि एक तरफ तो आपको फाइनल टैक्स का टैक्स भी ले लिया है और दूसरी तरफ आपसे टर्नओवर टैक्स भी लिया जा रहा है। इसी तरह अगर कोई सर्विस प्रोवाइडर अगर वो फ़ी कोई फ़ी चार्ज कर रहा है तो वो उसकी फ़ी जो होगी वो टर्नओवर होगी। अगर कोई पर्सन कॉन्ट्रैक्ट साइन करता है और कॉन्ट्रैक्ट के पैसे लेता है जो फाइनल डिस्चार्ज में नहीं आता तो वो भी उसका टर्नओवर होगा, उस पर भी उसने 1.5 परसेंट टैक्स देना है। और where the company share of the amount stated above of any association of person, और अगर किसी कंपनी ने किसी ईओपी में शेयर की हिस्सेदारी डाली हुई है, शराकत डाली हुई है, अगर एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है और वो पार्टनर है किसी ईओपी की, कंपनी Is partner invested in firm. तो उस सूरत में क्या होगा, जब फर्म अपने टैक्सेबल इनकम बनाएगी, फर्म्स टैक्सेबल इनकम हो गई पचास लाख रुपए, इसको हम मिसाल ले लेते हैं। इस पचास लाख पे इसने टैक्स भी दे दिया, टैक्स बनता था इसका पचास लाख रुपए एज्यूम कर लेते हैं कि जी बीस परसेंट का रेट लगा के ते भी उसने पे कर दिया है। तो उस सूरत में क्या हुआ कि जी कि दस लाख रुपए पे पचास लाख, ये आप देखें पचास लाख जो इस पर टैक्स दिया जा चुका है, लेकिन जब ये पैसे इसमें से शेयर कंपनी का जो बनता है, शेयर ऑफ कंपनी प्रॉफिट में से बीस परसेंट की शेयर होल्डर है कंपनी, तो हम देखेंगे इसको कि कंपनी अगर बीस परसेंट की शेयर होल्डर है तो उसको मुनाफा मिला है पचास लाख में से दस लाख रुपए। अब तो दस लाख रुपए होगा जी कंपनी के पास आकर फिर टर्नओवर टैक्स इस पर वन पॉइंट फाइव परसेंट कंपनी को लगेगा। तो कंपनी को रियायत नहीं है, कंपनी क्योंकि नॉर्मली होता क्या है कि नॉर्मली जिस रकम पे आप टैक्स दे दें तो वो रकम आगे फिर दोबारा टैक्सेबल नहीं होती। पचास लाख पे आपने दस लाख टैक्स दे दिया है, ये नॉर्मली टैक्सेबल नहीं होती, ये डबल टैक्सेशन बन जाती है कि अगर मैंने भी टैक्स दे, कंपनी भी फर्म भी टैक्स दे रही है, उसके बाद पार्टनर है, अब पार्टनर्स अगर इसके अलावा अगर कोई इंडिविजुअल पार्टनर है, मसलन एक पर्सन है, इंडिविजुअल पार्टनर है और उसको भी दस लाख ही शेयर मिलता है, तो उसको एग्जाम्प्ट हो जाता है क्योंकि इस पर ऑलरेडी टैक्स पेड है। टैक्स कहाँ पे किया हुआ है हमने, वहाँ पे किया हुआ है, लेकिन थोड़ा सी गलती हम कर गए हैं, यहाँ पर जो टैक्स तकसीम करेंगे हम वो इसमें से दस लाख टैक्स जो हमने किया वो तो माइनस करना था, तो इसको हम पहले टैक्स को दस लाख का भी माइनस करेंगे हम। अब जो हमारे पास चालीस लाख तकसीम करना है हमने, पचास लाख में से दस लाख तो टैक्स निकल गया है, अब जो चालीस चालीस लाख तकसीम किया है हमने वो इस तरह किया है कि बीस परसेंट शेयर हैं, पाँच पाँच पार्टनर हैं, तो कंपनी को आठ लाख रुपए शेयर आया और इंडिविजुअल को भी आठ लाख रुपए शेयर आया है। अब इंडिविजुअल के पास जाकर तो एग्जेम्प्ट हो गया है, लेकिन कंपनी के पास जाकर क्या होगा कि कंपनी इसके ऊपर भी अपना टर्नओवर टैक्स जो होगा डेढ़ परसेंट वन पॉइंट ये कैलकुलेट करके मज़ीद गवर्नमेंट को जमा कराएगी, जो बारह हज़ार बनता है। ठीक हो गया जी। आज के लिए ये एग्जांपल है, ये आप देख लें। मिसाल के तौर पर करोड़ सात लाख है तो दो लाख चालीस हज़ार हमने अभी देखी एग्जांपल। और ये नॉर्मल टैक्स रजीम के अंदर थोड़ा सा उसने वर्किंग कर दी है। ये ई ओ पी है, टर्नओवर कंपनी की सूरत में ही है, वो बारह हज़ार मसलन उसने वो बना दी है, ये आप देख लेना। तो नेक्स्ट फिर हम सैलरी के ऊपर जाएंगे और ये जो सैलरी को फिर हम नेक्स्ट टॉपिक में कवर करेंगे। शुक्रिया जी। क्वेश्चन आंसर के लिए फिर मैं सवा तीन बजे ऑनलाइन होऊंगा, आप लोग भी आ जाएं और इसको आज सुन लें। ये बड़ा अहम टॉपिक्स है, इसके ऊपर ही आपकी जो प्रैक्टिकल आपकी इंडस्ट्री है वो इन्हीं टॉपिक्स पे चल रही है। आगे तो सिंपल है, कैलकुलेशंस करनी है, लेकिन जो कंसेप्ट्स हैं ये आपकी इंडस्ट्री के ऊपर एफ बी आर के, इसी के ऊपर एफ बी आर चल रहे हैं, इन्हीं तीन मिनिमम टैक्स, एडजस्टेबल टैक्स और फाइनल टैक्स के ऊपर, और सेक्शन एक सौ तेरह इन सब की मदर है, इसके ऊपर आपकी इकानमी चल रही है। और हर कंपनी, हर शख्स, हर पर्सन, हर फर्म इन टैक्सेस को पे कर रहा है और इन टैक्सेस को ही अवॉइड करने के लिए जो आप टैक्स एविजन आपने पढ़ा था कि कैसे हम एक दूसरे को बचा सकते हैं, इन्हीं के ऊपर ये सारा हमारा कंसेप्ट है, जो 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 हमारी बैकबोन है टैक्सेशन की रही है, जिसको ऊपर आप एक टैक्स कंसल्टेंट अपनी इनकम को वो जस्टिफाई करता है। तो आप इन कंसेप्ट में कोई प्रॉब्लम है तो आप मुझसे लाजमी पूछें। सवा तीन बजे फिर आपके साथ मैं ऑनलाइन होता हूँ। शुक्रिया।